हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik. आज की क्लास में business economics का चैप्टर नंबर वन पूरा खत्म करा दूंगा। पहले उसके कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करेंगे और उसके बाद आईसीआई मॉड्यूल के सारे के सारे एमसीक्यू आज की क्लास में खत्म करा देंगे। छोटा चैप्टर है, मजेदार चैप्टर है और मजा आएगा आपको। आईसीएआई के syllabus के हिसाब से हर एक चीजें कवर अप कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं आपका ये चैप्टर जिसका नाम है nature and scope of business economics. Chapter number one है। इसके अंदर आईसीएआई के syllabus के हिसाब से दो यूनिट्स गिवन है, जिसमें एक यूनिट का नाम है इंट्रोडक्शन, दूसरे का नाम है basic problems of the economy and role of price mechanism. भाई ये दो हैं, दोनों के दोनों मिला के पहले कॉन्सेप्ट्स कर लेंगे, फिर एमसीक्यू कर लेंगे। और आपको बताऊं ये कम से कम नौ और ज्यादा से ज्यादा बारह क्वेश्चंस देकर जाता है। तो यार लग, लगभग नौ से बारह नंबर का चैप्टर आज की एक ही क्लास में One Shot में खत्म हो जाएगा। एक क्लास में पूरा टॉपिक खत्म, इंक्लूडिंग कॉन्सेप्ट एंड एमसीक्यू। तो इस वीडियो को आपने देखना कैसे है, देखो ज्यादा बड़ी, इतनी ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, आप इसको दो हिस्सों में देख सकते हो। पहले देख लो आ, आधी वीडियो, फिर देख लो आधी वीडियो, जैसी आपको सहूलियत लगे, मतलब एक बार में बोर होना नहीं है। अगर लेकिन तुमने आक्रामक तैयारी शुरू कर दी है, यानी आप सीरियस हो गए हो अपनी तैयारी को लेकर, तो एक बार में पूरी वीडियो देख सकते हो। कोई भी दिक्कत, डाउट, प्रॉब्लम, परेशानी हो, कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं पढ़ता हूं कमेंट्स और उसका जवाब भी देता हूं। तो दोस्तों शुरुआत में आपको बता दूं, जो ये चैप्टर है इसका ओवरव्यू ले लो। यहां पर हमें पढ़ना क्या क्या है, पेन का कलर चेंज करते हुए बात करते हैं। हमें यहां पर बेसिकली बात की गई है business economics के बारे में, तो उसकी डेफिनेशन, स्कोप, स्कोप के अंदर माइक्रो और मैक्रो पुराने जाने पहचाने शब्द हैं, बिल्कुल उससे डील करना है। और नेचर की बात होगी, नेचर के अंदर कुछ पॉइंट्स हैं, ये सारे के सारे डिस्कस किए जाएंगे। फिर बेसिक इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स तुम पहले तीन पढ़ते थे, तीनों लिखी हुई है, what to produce, how to produce and for whom to produce. यहाँ चौथे नंबर की एक और प्रॉब्लम है तो वो भी पढ़ेंगे। यानी ये ग्यारहवीं और बारहवीं वाली Economics नहीं है, उससे कुछ हटके है, तो वो भी जानना होगा। एमसीक्यू यहां पर उस लेवल के नहीं बनते जो ग्यारहवीं और बारहवीं में बनते थे, यहां लेवल थोड़ा अलग है। एमसीक्यू की है ना हम तलाश करेंगे। तलाश का मतलब क्या है, तलाश एक प्रोजेक्ट है जो मैं चला रहा हूं आपके साथ। अपने पास एमसीक्यू के अंदर चार ऑप्शन होंगे, एक सही होगा उसको तो हम कैच करेंगे करेंगे, जो गलत होंगे ना उस पर भी फोकस करेंगे कि वो गलत क्यों है। उनकी भी जब डिटेल पता लगेगी तो एक्सपेक्टेड एमसीक्यू जो एग्जाम में असली में तुम्हारे सामने आएंगे वो सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी आप लोगों को। तो दोस्तों बेसिक बेसिक शुरुआत Economics के मीनिंग से करेंगे, फिर आएंगे कि ये business economics है क्या चीज, ये माजरा नया क्या है। ठीक है दोस्तों, तो वो करने से भी पहले आपको बताऊं कि कुछ की टर्म्स है जो आपको पता होनी ही चाहिए। ये पूरी Economics में, चाहे business economics हो या बिजनेस कमर्शियल नॉलेज हो, इन सब में आपके काम बार बार आएंगी। तो ये कुछ लिस्ट बनी हुई है, कुछ ऐसे कीवर्ड्स लिखे हुए हैं जो आपको बार बार देखने को मिलेंगे, और इन सभी शब्दों का मतलब अलग है, ये सारे सेम शब्द नहीं हैं। तो लिखा क्या है नंबर वन पे इकोनॉमी। इकोनॉमी क्या होता है? कभी बात करते हैं Indian economy, American economy, Chinese economy, Russian economy. यार इकोनॉमी का मतलब सिंपल एरिया होता है जहां पर हम लोग रहते हैं और कमाई करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, मौज बार करते हैं, ऐसा मान लो। तो इकोनॉमी बेसिकली, इकोनॉमी, पेन का थोड़ा सा इसको मैं पतला कर दूं ताकि आपको और अच्छे से दिखाई दे। हाँ, इसको बोल सकता हूं economy refers to the area where we live, जहां पर हम लोग रहते हैं और थोड़ा पैसा भी कमाते हैं, तो अर्निंग की बात भी कर लेंगे यहां पर, वी लिव एंड अर्न, पैसों की बात होती है मेनली Economics में। ये धीरे धीरे और ज्ञान हो जाएगा अभी आपको। दूसरा वर्ड लिखा है इकोनॉमिकल। यार इकोनॉमिकल का मतलब तुम बोलो तो सस्ता होता है, जो चीजें सस्ती हैं, चीप है, उसको इकोनॉमिकल बोल देते हैं लोग। लेकिन सही शब्दों में अगर इसका ज्ञान लोगे तो जो जो चीज तुम खरीद सकते हो, तुम्हारे बजट के अंदर आ रही है, वो सब चीज इकोनॉमिकल है। यानी जो भी चीज तुम अफोर्ड कर सकते हो, तो अफोर्डेबल जो भी चीजें हैं वो सब इकोनॉमिकल है। अब ये टर्म्स जानने से बहुत हेल्प मिलेगी, तुम क्वेश्चन की लैंग्वेज को क्रैक कर सकते हो, इसलिए इंपॉर्टेंट है टर्म्स, ठीक है। अब लिखा है आगे इकोनॉमिक। यार इकोनॉमिक जब जब किसी स्टूडेंट को जनरली देखने को मिलता है तो वो सोचता है अच्छा Economics की स्पेलिंग में से एस हट गया होगा, गलत लिखा है। ज्यादातर बच्चे ये भी सोच सकते हैं। अगर तुम ऐसा नहीं सोचते तो कमेंट सेक्शन में बताओ, फिर तो तुम सही सोचते होगे। इकोनॉमिक का मतलब दोस्तों होता है कोई भी चीज जो पैसों से रिलेटेड हो, मनी रिलेटेड कोई भी आइटम हो, उसको बोलेंगे इकोनॉमिक है। अब बोलते हैं भाई एबीसीडी कंपनी ऐसी है जिसका सोशल वेलफेयर का मोटिव है, एक्सवाईजेड कंपनी ऐसी है जिसका इकोनॉमिक मोटिव है। इसका मतलब क्या हुआ? इकोनॉमिक मोटिव है मतलब पैसा कमाने का मोटिव है, मतलब प्रॉफिट कमाने का मोटिव है, ऐसी कंपनी है। तो यहां पर जिंदगी में दो तरीके की बातें होती है, एक तो यारी दोस्ती प्यार मोहब्बत के लिए हम लोग काम कर देते हैं, एक काम करते हैं हम पैसा कमाने के लिए। तो जो भी काम पैसा कमाने के लिए किए जाते हैं उन कामों को बोलते हैं कि इकोनॉमिक मोटिव के लिए काम किए गए हैं भाई, वो सारे के सारे। इन बातों का ध्यान रखना। फिर Economics तो Subject है ही, इसको तो पढ़ ही रहे हैं। डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमिस्ट ने डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशन दी है Economics की। अच्छा, सबसे पहली डेफिनेशन 1776 में father of economics Adam Smith ने दी थी डेफिनेशन इसकी। तो उन्होंने वेल्थ डेफिनेशन ऑफ Economics दी थी। उसके बाद डिफरेंट इकोनॉमिस्ट ने डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशन दी है। हम बेसिकली अभी इसके बारे में बात नहीं कर रहे क्योंकि पूरा चैप्टर यही है, ठीक है, इसको यहाँ स्किप कर देते हैं। इकोनोमेट्रिक्स भी एक Subject होता है हायर लेवल Economics पे Subject है। जब ये वर्ड दिखा देखने को मिलेगा तो मतलब स्टैटिस्टिक्स और मैथ्स का कॉम्बिनेशन जो Economics में अप्लाई होता है उसको इकोनोमेट्रिक्स बोलते हैं। और इकोनॉमिस्ट दोस्तों वो बंदा होता है जिसको Economics की असली बेहतरीन लेवल की, मास्टर लेवल की नॉलेज होती है, और उसको बोलते हैं अर्थशास्त्री। और आपको जो Economics सिखा रहे हैं वो इकोनॉमिस्ट है। तो हल्का बंदा आपको Economics नहीं सिखा रहा है, पहली बात Economics का जो स्पेशलिस्ट है वो Economics की बात कर रहा है, तो इसलिए मेरी बातों को ध्यान से सुनना भी, और कॉन्सेप्ट्स को कैसे अप्लाई करना है वो एमसीक्यू में हम देख लेंगे। और जितना डिटेल में जाना चाहिए किसी कॉन्सेप्ट के उतनी ही डिटेल में जाएंगे, क्योंकि आपका समय बर्बाद मैं भी नहीं करना चाहता, ठीक है ना। और यहां पर यार एक वर्ड बार बार यूज होने को मिलेगा, रिसोर्स। ये रिसोर्स क्या होता है? बार बार रिसोर्सेज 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 ऐसे वर्ड्स देखने को मिलते हैं। ये क्या होता है भाई? रिसोर्स आपकी प्रॉपर्टी, आपकी हर एक चीज है, तुम्हारा फर्नीचर, तुम्हारा मोबाइल फोन, तुम्हारा लैपटॉप, तुम्हारा घर, तुम्हारी समय सीमा, तुम्हारे पास जो भी चीज है, हर एक चीज, हर एक चीज रिसोर्स है तुम्हारा। मतलब प्यार, मोहब्बत, ये स-, अ, मम्मी, अ, जो सर्विसेज आपको प्रोवाइड करती है तो वो सर्विसेज की वैल्यू भी आपका रिसोर्स है। तो खाना मिलता है आपको, खाना भी आपका रिसोर्स है। तो कभी भी रिसोर्स को लिमिट मत समझना, जो जो चीज़ आपकी प्रॉपर्टी आपके हक के दायरे में आती है वो सब चीज़ आपकी रिसोर्स है, ठीक है। तो रिसोर्स को सिर्फ एसेट्स मत समझ के चलना, ये आपका टाइम भी है, ओके। ये बाद में वर्ड यूज होगा। और बेसिकली Economics की डेफिनेशन की बात करेंगे यहाँ पर। Economics is making choices in the presence of scarcity. ये आसान डेफिनेशन आप याद कर सकते हो। और जब एडम स्मिथ जी ने डेफिनेशन दी थी Economics की, तब Economics को यार Economics नाम के Subject से जाना ही नहीं जाता था। तब Economics को हम बोलते थे पॉलिटिकल इकोनॉमी। धीरे धीरे डेवलपमेंट हुई और बाद में Economics के नाम से इसको जाना गया। ग्रीक वर्ड था, उसको रिवील करते हैं। तो बेसिकली तुम्हारे बुक की आईसीआई के स्टडी मटेरियल की शुरुआत ही यहां से हुई है। बोलते जो Economics का शब्द है वो ओइकोनोमिया वर्ड से लिया गया है और ये ग्रीक वर्ड है, ग्रीक कंट्री, यूरोपियन कंट्री है, उसका एक वर्ड है। और ओइकोनोमिया का मतलब हाउस होल्ड होता है। हाउस होल्ड मतलब आम जनता बोल सकते हो, और सही शब्द में बोलना है इसको तो फैमिलीज को बोलते हैं हाउस होल्ड। हम फैमिली है, आप मैं, हम सब हाउस होल्ड ही हैं, ठीक है। मतलब इसको इतना दिल पे नहीं लेना, इतना बेसिक क्वेश्चन आएगा मेरे पेपर में कि कौन से कहां से लिया गया है, सीधी बात। यहां से तुमसे पूछा जाएगा कि हाँ भाई Economics का मतलब क्या होता है। Economics is making choices in the presence of scarcity, ये डेफिनेशन है। स्केरसिटी क्या होती है, अभी जो लिखा है ना वो बाद में पढ़ाऊंगा, पहले मेरे वर्ड्स पे, मेरी लैंग्वेज पे फोकस करना। स्केरसिटी क्या होता है, तो स्टूडेंट्स के कितने सारे मानने हैं स्केरसिटी को लेकर। कोई कहता है स्केरसिटी का मतलब शॉर्टेज होता है, ठीक है जी। कोई कहता है स्केरसिटी का मतलब होता है लैक ऑफ समथिंग। वो समझ तो जाते हैं ऐसी लैंग्वेज बोल के, लेकिन सही शब्दों में अगर इसको डिफाइन करना है तो यार स्केरसिटी का मतलब ये तो लगता है हाँ किसी चीज की कमी है।
तो कमी कब फील होती है? कमी तब फील होती है जब वो चीज मुझे चाहिए लेकिन मेरे पास नहीं है। कमी तब फील होती है वो जितनी मुझे चाहिए शायद उससे कम अवेलेबल है। आपको अगर 500 रुपए चाहिए, आपके पास 400 अवेलेबल है, तो आपके पास 100 रुपए की स्केर्सिटी हो गई। आपको अगर 1000 रुपए चाहिए, आपके पास 600 रुपए है, तो आपके पास 400 रुपए की स्केर्सिटी हो गई। मतलब जितनी चीजें आपको चाहिए उतनी चीज आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो वो स्केर्सिटी का मतलब है। और Economics में इसको डिफाइन करते हैं, it is a situation where demand for resources is greater than their supply. ऐसा सब लोग बोल देते हैं, क्या ये डेफिनेशन है? या डिमांड जब सप्लाई से ज्यादा होती है तो ये डेफिनेशन है एक्सेस डिमांड की, ये स्केर्सिटी की डेफिनेशन नहीं बनती। स्केर्सिटी बोलती है जब चीजों की डिमांड ज्यादा हो, सप्लाई कम हो, चाहे वो चीजें फ्री में क्यों ना अवेलेबल हो। जो चीजें फ्री में अवेलेबल होती है उसकी मार्केट नहीं होती ना, तो बिना मार्केट की चीजों की भी स्केर्सिटी होती है। तो it is a situation where demand is more than supply even at free cost या even at zero price level. ये लाइन लिखनी बहुत जरूरी है। अब देखो ना किसकी बात कर रहा हूं मैं, आप रिसोर्स को तो बोल ही सकते हो, बेसिकली पैसों की बात कर रहे थे कि 500 रुपए चाहिए, 400 रुपए है मेरे पास, तो 100 रुपए की स्केर्सिटी, ठीक है। लेकिन अब बात करो तो ग्लेशियर में कुछ ऐसे इलाके हैं, मतलब बर्फ के पहाड़ वाले कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है, तो वहां ऑक्सीजन की स्केर्सिटी है। ऑक्सीजन हालांकि इन्वायरमेंट में मिल रही है ना फ्री में, तो स्केर्सिटी उस चीज़ की भी हो सकती है जो फ्री में मिल रही हो। अब अंतरिक्ष में चले जाते हैं, वो ऑक्सीजन का पूरा सिलेंडर लेकर जाते हैं ना एस्ट्रोनॉट्स वगैरह, किस लिए लेकर जाते हैं? वहाँ ऑक्सीजन की कमी है, लेकिन ऑक्सीजन तो वहाँ फ्री की चीज़ है, इन्वायरमेंट में मिलती है, तो फ्री की चीज़ों की भी कमी हो सकती है। तो स्केर्सिटी की कंप्लीट डेफिनेशन ऐसे बनेगी, it is a situation where demand for resources is greater than their availability even at zero price level. और आपको ca foundation की तैयारी में कोई डेफिनेशन याद नहीं करनी है, आप बस मेरे वर्ड सुनते जाओ, बातें सुनते जाओ, फिर फाइनली एमसीक्यू क्रैक करना है, बस उस पर पहुंचेंगे। अब Adam Smith ji father of economics बोलते थे, economics is the study of wealth. यहां पर वेल्थ वर्ड का मतलब बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता, वेल्थ कैसा टेक्निकल वर्ड है भाई। वेल्थ का मतलब बेसिकली होता है आपकी प्रॉपर्टी। आपको बताऊं, सरकार प्रॉपर्टी पे टैक्स लगाती है, प्रॉपर्टी टैक्स होता है, उसको वेल्थ टैक्स भी बोलते हैं। एक और नॉलेज हुई यहां से, चलो। और प्रॉपर्टी में आपका कैश, आपकी मनी, आपका सब कुछ आ जाता है। तो लोग नॉर्मली वेल्थ को मनी मनी बोलते हैं, लेकिन मनी से पहले उसको प्रॉपर्टी बोलना चाहिए, क्योंकि जो मनी नहीं है और आपकी प्रॉपर्टी है, लाइक आपका फर्नीचर, फर्नीचर मनी थोड़ी है, लेकिन फर्नीचर आपकी वेल्थ ज़रूर है। आप जिस चेयर पर बैठे हो या जो मोबाइल फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो वो आपकी वेल्थ है, वो आपकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में पढ़ना, ग्यारहवीं बारहवीं में आप आइडिया लगा चुके हो कि Economics में क्या पढ़ाया जाता है। Economics में नेशनल इनकम की पढ़ाई हो रही थी, मनी एंड बैंकिंग की पढ़ाई हो रही थी, बैलेंस ऑफ पेमेंट पढ़ाया जा रहा था, गवर्नमेंट बजट पढ़ाया जा रहा था, इनकम के बारे में पढ़ा रही थी।
Production, cost, revenue, monopoly, perfect competition, consumer equilibrium, PPC, इन सब चीजों के बारे में बात हो रही थी। तो इन सब चीजों में हमेशा हम रिसोर्स की और मनी की बार बार बात कर रहे थे। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कंज्यूमर कितने पैसे खर्च करेगा, प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में उसको कितना प्रॉफिट होना चाहिए, रेवेन्यू में कितना पैसा मिल रहा है, कॉस्ट में कितना पैसा फर्म खर्च कर रही है। तो पैसे पैसे की बात हो रही है यहाँ पर। तो Economics में हमेशा पैसों की बात हो रही है, तो इसलिए पैसों की स्टडी ही Economics है। ये एडम स्मिथ जी ने बोला और इस बात का बखान यानी डिटेल एक्सप्लेनेशन उन्होंने अपनी एक बुक में दी है, जिसके बारे में नाम लिखा है बुक का, an inquiry into the nature and causes of the wealth of nation. जिसको प्यार से हर जगह आप देखोगे तो सिर्फ वेल्थ ऑफ नेशंस लोग बोलते रहते कि किताब का नाम ये है, लेकिन पूरा नाम है an inquiry into the nature and causes of the wealth of nation. 1776 में बुक लिखी थी। इससे पहले Economics का इजाद बोलते नहीं हुआ था, लेकिन आपको एक डिटेल बताऊं मैं, आपके इस बैच का नाम Chanakya बैच है। Chanakya को कौटिल्य भी बोलते थे और ये India के सबसे पहले अर्थशास्त्री यानी इकोनॉमिस्ट थे। वर्ल्ड में बहुत डिबेट रही है यार कि सबसे बड़ा मतलब फादर ऑफ Economics कौन है, तो इंडियंस का, हम लोगों का ये मानना है कि फादर ऑफ Economics Chanakya ही है, लेकिन वाइडली है ना पूरी दुनिया में मतलब इतनी रिनाउंड बात नहीं थी, India को लोग इतना जानते नहीं थे शायद इस मामले में, तो इसलिए एडम स्मिथ जी को फादर ऑफ Economics माना गया, क्योंकि प्रचलित नहीं थी बातें, इंडियंस इतने बाहर जाकर ऐसे फेमस नहीं थे, या फिर इंडियंस का तुम्हें बताइए अंग्रेजों का उस टाइम राज चल रहा था, 1776 में भी उनकी बहुत तबाही चल रही थी, तो उनकी ज़्यादा बात मानी गई है। खैर इस चीज़ पे नहीं जाएंगे। आपसे क्वेश्चन आएगा फादर ऑफ Economics कौन है, तो एडम स्मिथ लिखेंगे। Chanakya भी बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने भी बहुत रचनाएं की है अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। तो और इस, आ, ये बोलते थे, नाइनटीन सेंचुरी की बात कर रहे हैं, Economics को पॉलिटिकल इकोनॉमिक बोलते थे और बाद में नाम Economics पड़ा है। Economics अपने आप में साइंस है, कैसे है साइंस वो बाद में देखेंगे, ठीक है ना। ये तो बेसिक बेसिक इंट्रो हो गया यार। मुद्दा ये है कि business economics क्या है, तुम लेकर आए हो Economics, ठीक है, Subject का नाम लेकिन ca foundation में business economics है। तो business economics Economics का एक छोटा सा हिस्सा है। Economics के अंदर बहुत सारी ब्रांचेज है, बहुत सारी ब्रांचेज तो माइक्रो और मैक्रो है। Economics के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स है, वैरायटी है। उसमें एक अप्लाइड Economics है, यानी Economics की वो चीजें जो असली जिंदगी में अप्लाई होती है। उस अप्लाइड Economics का एक हिस्सा business economics है। कोई पूछे business economics क्या है तो वर्ड से बता लग रहा है, एक बिजनेस एक Economics. Economics के जिन कॉन्सेप्ट्स को हम बिजनेस में अप्लाई कर सकते हैं उन सभी कॉन्सेप्ट्स को बोलते हैं business economics. बिजनेस के कुछ इंटरनल मैटर में भी Economics के कॉन्सेप्ट अप्लाई होंगे, जैसे कि बिजनेस में कितनी कॉस्ट होनी चाहिए, कितना प्रोडक्शन करना चाहिए। बिजनेस के कुछ एक्सटर्नल मैटर में भी Economics के कॉन्सेप्ट अप्लाई होंगे, यानी कितनी सेलिंग होनी चाहिए, एनवायरमेंटल इश्यूज भी कुछ होते हैं। तो बिजनेस में Economics के कॉन्सेप्ट बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं, तो उसको ही कुल मिला के बोला जाता है business economics. तो डेफिनेशन दी हुई है business economics की, शुरू शुरू में क्या लिखा है, business economics may be defined as the use of economic analysis to make business decision. That's it. Business decision लेने के लिए Economics की, Economics के कॉन्सेप्ट्स को यूज करना business economics है। हाँ, involving the best use of organisations scarce resources. Resources तो स्केर्स ही होते हैं, स्केर्स का मतलब फिर वही कमी आ गई है। स्केर्स रिसोर्सेज की दो खास बात होती है, एक तो वो लिमिटेड होते हैं, एक उनके ऑल्टरनेटिव यूजेस होते हैं। ऑल्टरनेटिव का मतलब बहुत सारे, सो मैनी यूजेस। खैर वो बात आएगी तब देखेंगे। हाँ, तो लिखा हुआ है आवर अप्रोच, पेन का कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं, बहुत देर हो गई। तो our approach in this text is to focus the heart of business economics. तो यहां से क्वेश्चन बनता है हार्ट ऑफ business economics कौन है? तो यार माइक्रो Economics को हार्ट ऑफ business economics बोलते हैं, और कुछ मैं पढ़ाना नहीं चाह रहा यहां से। अब मैं सामने से हट जाता हूं, आपको कोई का, कोई काम की चीज लगती है तो पॉज करके वीडियो को यहां से देख सकते हो, ठीक है। बस एक आ जाएगा हार्ट ऑफ business economics किसको बोलते हैं, तो माइक्रो Economics को बोलते हैं हार्ट ऑफ business economics. हालांकि ये मत बोल देना कि माइक्रो Economics का हिस्सा है business economics, नहीं, माइक्रो Economics का एब्स्ट्रैक्ट business economics नहीं है। हाँ, वर्ड यूज आएगा, एमसीक्यू कराऊंगा ना, वहां पर एक वर्ड आएगा एब्स्ट्रैक्ट। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब हिस्सा, माइक्रो का हिस्सा नहीं है business economics. Business economics micro economics के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को यूज करता है प्रैक्टिकल मैनर में। प्रैक्टिकल मैनर में यूज करने को बोलते हैं प्रैग्मेटिक। ये वर्ड आएगा आगे, ठीक है ना। ऐसे कुछ वर्ड्स को भी क्लियर कट करते हुए चल रहे हैं, नए टेक्निकल वर्ड है ये, ग्यारहवीं बारहवीं की Economics में देखने को नहीं मिले थे दोस्तों। आगे बताता हूं। अब नेचर ऑफ business economics को दो पार्ट में डिवाइड किया, ये चीज दोबारा आती है इलेवन ट्वेल्थ के बाद। Subject मैटर ऑफ Economics बोल सकते हो आप इसको। एक होती है माइक्रो Economics, एक होती है मैक्रो Economics. हाँ, आसान शब्दों में अगर आप चीजें समझना चाहते हो तो एक ऐसे कर लें, इधर लिखा मैंने माइक्रो Economics M I C R O, और इधर लिखा मैंने macro economics M A C R O. अब सेम सेम सिमिलर नेचर के लेटर को काट रहे हैं, ओ है, यहां पर भी ओ है, यहां आर है, यहां भी आर है, यहां एम है, यहां भी एम है, यहां सी है, यहां भी सी है, लेकिन इधर बच गया, व्हाइट कलर से दिखाऊंगा, आई अकेला, इधर बच गया ए अकेला, बाकी सब सेम थे। आई का मतलब होता है इंडिविजुअल।
ठीक है। और ए का मतलब होता है एग्रीगेट, और एग्रीगेट दोस्तों, एग्रीगेट का मतलब आप क्या क्या समझ सकते हो, इसका मतलब टोटल समझ सकते हो, इसका मतलब आप ग्रॉस भी समझ सकते हो, इसका मतलब आप कॉम्बो यानी कॉम्बिनेशन भी समझ सकते हो। तो एक से ज्यादा चीजें जब हो जाती है तो उसको एग्रीगेट बोलते हैं, इतना समझ लो। तो Economics के इंडिविजुअल यूनिट्स को पढ़ना माइक्रो Economics है। जैसे कि एक बंदे के बारे में बात कर रहे हो, कंज्यूमर के बारे में, या प्रोड्यूसर के बारे में, या एक फर्म के बारे में बात कर रहे हो, एक कंपनी के बारे में बात कर रहे हो, एक मार्केट के बारे में बात कर रहे हो, तो वो सब चीजें माइक्रो Economics का हिस्सा है। अगर तुम किसी भी चीज के बारे में पूरा डीपली घुस के बात कर रहे हो, यानी इकोनॉमी एज अ होल बात कर रहे हो, तो वो सब चीजें मैक्रो Economics हैं। तो यार माइक्रो और मैक्रो के बीच की लड़ाई तो बहुत खतरनाक है। आपको बस एक बात जान लो, माइक्रो Economics का दूसरा नाम, ये माइक्रो Economics, इसका दूसरा नाम लिख देता हूं भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको प्राइस थियरी बोलते हैं यार, ठीक है। और मैक्रो Economics का दूसरा नाम है theory of income and employment, theory of income and employment नाम है, ठीक है। माइक्रो Economics में मेनली डिमांड और सप्लाई की बात करते हैं, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की बात करते हैं। मैक्रो Economics में मेनली हम aggregate demand, aggregate supply, national income, GDP, money, banking, BOP, इन सब चीजों की बात करते हैं। दोनों चीजें अलग अलग है, तो ये कॉन्सेप्ट डिस्कस करना जरूरी था। हाँ, ज्यादा डिटेल में डिस्कशन वहां पर हो जाएगी जब इसका एमसीक्यू आएगा। अब Economics में बोलते हैं, Economics का नेचर अगर बात करें तो एक नॉर्मेटिव Economics होती है, एक पॉजिटिव Economics होती है, हालांकि पीछे चल रहे हैं। नॉर्मेटिव और पॉजिटिव जब Economics की बात आती है तो दोनों वर्ड यहीं सॉल्व करा देता हूं आपको। देखो, नॉर्मेटिव और पॉजिटिव, यहीं कैच कर लो इस चीज को, बाद में भी हालांकि बताऊंगा। Economics की ऐसी कोई भी लाइन जो बिल्कुल सच प्रतीत होती हो, आपको दिख रहा है कि फैक्ट डिस्कस किया गया है, वो सारी Economics की लाइनें पॉजिटिव Economics कहलाती हैं। जैसे कि बोल दिया India is over populated, India में बहुत सारी जनसंख्या है, सच है बात, तो ये पॉजिटिव Economics है। अब Economics की वो सारी लाइंस, वो सारी स्टेटमेंट जो लगता है कि अच्छी हैं, अच्छी होंगी, एक्सपेक्टेशन जिसमें नजर आती हैं, मतलब Economics की वो सारी लाइन है जिसमें बोला जाए कि ऐसा होगा तो अच्छा हो जाएगा, लाइक like, अमीर लोगों पर ज्यादा टैक्स लगना चाहिए, rich people should be more taxed, should be more taxed मतलब होना चाहिए, ये है तो नहीं। जो चीजें हैं वो पॉजिटिव Economics, जो होंगी फ्यूचर से रिलेटेड बात होगी वो सब चीजें नॉर्मेटिव Economics. तो ऐसी कोई भी लाइन जिसके अंदर शुड का यूज किया गया हो, शुड बी या ऑट टू बी, वो सारी लाइनें नॉर्मेटिव Economics की कैटेगरी में आएंगी। और जिसके अंदर व्हाट इज या कोई भी फैक्ट यूज किया गया हो, वो सारी चीजें पॉजिटिव Economics के अंदर आएंगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनके बारे में भी जानना। लेकिन खैर अगर नेचर ऑफ business economics की बात करें तो यहाँ पर ब्रॉडली दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है Economics को, दो पार्ट है, एक माइक्रो और एक मैक्रो, दोनों के बारे में आपको बताया। और आगे देखो साइंस के बाद business economics is a normative science. कैसे नॉर्मेटिव साइंस, यहाँ पर व्हाट ऑट टू बी करेंगे, and which is interdisciplinary and pragmatic in approach. Pragmatic का मतलब यहां पर बोल दिया गया है प्रैक्टिकल इन अप्रोच है। प्रैग्मेटिक मैंने पहले वर्ड लिखा भी था, आपको अगर ध्यान हो तो, ठीक है। और दोस्तों दो कैटेगरी है business economics की, एक माइक्रो Economics और दूसरी मैक्रो Economics, ठीक है। अब माइक्रो Economics को बिजनेस के इंटरनल मैटर्स में अप्लाई किया जाता है, तो उन इंटरनल इश्यूज को हम ऑपरेशनल इश्यूज भी बोलते हैं। और मैक्रो Economics को बिजनेस के एक्सटर्नल इश्यूज यानी इन्वायरमेंटल इश्यूज में अप्लाई किया जाता है। तो ये वर्ड्स एमसीक्यू में देखने को मिलेंगे, हल्के शब्द नहीं है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है जी। आगे बात करते हैं कि माइक्रो Economics का कैसे इस्तेमाल करता है कोई भी बिजनेस। येलो कलर कर लेता हूं, अच्छा रहेगा, ग्रीन ग्रीन चल रहा था ना पहले से। तो माइक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस को business economics कैसे यूज करती है, इसके बाद फिर बताऊंगा कि business economics मैक्रो Economics के टॉपिक्स को यानी मैक्रो Economics के एनालिसिस को कैसे इस्तेमाल करती है। जादूगरी नहीं है, मतलब आपके कोर्स का हिस्सा ही है। तो माइक्रो इको के बेसिकली यहां पर टॉपिक लिखे हैं, यानी यहां बात करूं तो माइक्रो के टॉपिक लिखे हैं जो इलेवन ट्वेल्थ में नहीं थे, लेकिन माइक्रो टॉपिक तो है वो, ठीक है, थोड़े से थे भी। और फिर ये चीजें business economics में पढ़ी जाती हैं। तो क्या क्या लिखा हुआ है, डिमांड का एनालिसिस और फोरकास्टिंग। डिमांड का एनालिसिस, डिमांड तो पढ़ी थी माइक्रो Economics में, डिमांड का एनालिसिस ये होता है, एक पैटर्न देख लेते हैं कि हाँ भाई दिवाली के टाइम पर लोगों को मिठाई ज़्यादा चाहिए होती है, बम पटाखे ज़्यादा चाहिए होते हैं, दशहरे के टाइम पे लोगों को रावण के पुतले ज़्यादा चाहिए होते हैं या फिर मिठाई ज़्यादा चाहिए होती है, अब होली के टाइम पे लोगों को क्या ज़्यादा चाहिए होता है, ये पैटर्न देख लेते हैं, उसके हिसाब से फोरकास्टिंग करते हैं। फोरकास्टिंग का मतलब होता है प्रेडिक्शन या भविष्यवाणी बोल सकते हो कि हाँ भाई पिछली बार ऐसा हुआ था तो अब भी ऐसा होगा, पिछली बार ऐसा नहीं था तो अब भी ऐसा नहीं होगा। ये फोरकास्टिंग हम डेटा के बेसिस पे करते हैं। यहाँ पर बहुत सारे स्टैटिस्टिकल मेजर्स, मैथमेटिकल टूल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तो मल्टी डिसिप्लिनरी है यहाँ पर business economics. अच्छा, business economics के बारे में क्या बोल दिया, ये एमसीक्यू में वर्ड यूज भी होगा, मल्टी डिसिप्लिन है इसके अंदर, यानी इसके अंदर माइक्रो मैक्रो तो यूज हो रही है, साथ में स्टैटिस्टिक्स का यूज भी होता है जब डेटा यूज करते हैं हम। इसमें हम मीन मोड मीडियन भी निकालते हैं, उसके बड़े इस्तेमाल है भाई। यार ये स्टैट्स का मेजर पार्ट तो आपको मैथ्स वाला, यानी जो आपका पेपर थ्री है, मैथ्स, लॉजिकल रीजनिंग और स्टैटिस्टिक्स, उसमें देखने को मिलेगा। लेकिन यूज करते हैं मैथमेटिकल बहुत सारे टूल्स यूज होते हैं। तो मल्टी डिसिप्लिनरी है, माइक्रो मैक्रो के अलावा मैथ्स का भी इस्तेमाल है Economics के अंदर। फिर दोस्तों प्रोडक्शन फंक्शन में प्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, एपी एमपी टीपी, कॉस्ट के analysis, fix cost, variable cost, inventory management का वर्ड यहां यूज कर दिया। इन्वेंट्री का मतलब स्टॉक मान सकते हो, लेकिन इसको ca foundation में नहीं पढ़ाया गया, आगे की पढ़ाई में ca में इन्वेंट्री मैनेजमेंट का बहुत बड़ा टॉपिक आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मार्केट का स्ट्रक्चर यानी forms of market, perfect competition, monopoly, monopolistic competition, pricing policy कि किस तरीके से प्राइस डिसाइड होता है, ये सब यहां पढ़ना है। रिसोर्स मैंने बताया उसकी allocation, theory of capital, investment decision, profit analysis, risk and uncertainty analysis, ये सिर्फ वर्ड ध्यान रख लो। अभी इनका मतलब डीप मीनिंग ca foundation की तैयारी में नहीं, उसके आगे की तैयारी में है। हाँ, हालांकि बिजनेस साइकिल जैसे टॉपिक्स आएंगे वहां पर आपको ये बहुत कुछ देखने को मिलेगा आ, कि इन्फ्लेशन, रिसेशन क्या होता है, ठीक है। अब कुछ मैक्रो Economics के टॉपिक्स देखेंगे जो business economics में इस्तेमाल किए जाते हैं। ध्यान रखना हमारा पर्पस क्या है, सिर्फ Economics की बात करना नहीं, Economics के कॉन्सेप्ट्स को कैसे बिजनेस में इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। एक बार मैं स्क्रीन के सामने से हट जाता हूं दोस्तों ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। तो देखते हैं, अब लिखा है business economics also considers macro economics, बिल्कुल सही बात है, मैक्रो को भी कंसीडर कर ही रही है, मल्टी डिसिप्लिनरी है। तो उसके अंदर हम इकोनॉमिक सिस्टम की बात करते हैं। इकोनॉमिक सिस्टम का मतलब हो गया टाइप्स ऑफ इकोनॉमी। इकोनॉमी को मैंने शॉर्ट में ऐसा लिख दिया यार, समझ जाना आप, ठीक है ना। फिर business cycle, national income, employment, prices बोलते हैं। अच्छा, प्राइस वर्ड है ये माइक्रो में यूज होता है, प्राइसेस वर्ड है या फिर प्राइस लेवल है या जनरल प्राइस लेवल है, ये मैक्रो में यूज होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। Saving, investment, government economic policies, RBI की पॉलिसीज, फाइनेंशियल सेक्टर कैसे काम करता है, वो सब कैपिटल मार्केट, मनी मार्केट, सब मैक्रो Economics का हिस्सा है। तो ये हिस्से आपको बताए गए हैं। मतलब अभी क्या है, तो मेरे वर्ड सुन रहे हो, ये वर्ड जब आपको एमसीक्यू में दिखाई देंगे तब आपके ज्यादा काम के बनेंगे, ठीक है जी। तो अगला मैं आपको बताऊं, सेंट्रल प्रॉब्लम की बात हो रही है इकोनॉमी के अंदर, यानी बात हो रही है मेन इकोनॉमिक प्रॉब्लम की जो कि चॉइस की प्रॉब्लम है, ठीक है। तो हमने पहले तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम पढ़ रखी है ग्यारहवीं बारहवीं की Economics में, एक व्हाट टू प्रोड्यूस होती है, एक हाउ टू प्रोड्यूस होती है, एक फॉर हुम टू प्रोड्यूस होती है। इस बार चौथी अलग से आई है, what provisions are to be made for economic growth. ये सेंट्रल प्रॉब्लम है। पहले आपको बता दूं, सेंट्रल प्रॉब्लम सारी की सारी चॉइस की प्रॉब्लम होती है, चॉइस प्रॉब्लम यानी प्रॉब्लम ऑफ चॉइस बोल देते हैं। अगर बात करें व्हाट टू प्रोड्यूस, पहली प्रॉब्लम ये क्या होती है, तो बोलते हैं हमारे देश के अंदर प्रोडक्शन करने के लिए लाखों गुड्स हैं, कौन सी गुड्स का प्रोडक्शन करना चाहिए, इस बात की चॉइस की प्रॉब्लम व्हाट टू प्रोड्यूस है। यानी इकोनॉमी के पास प्रॉब्लम है कि कौन सी गुड का प्रोडक्शन करना चाहिए और कौन सी का नहीं करना चाहिए। ऑब्वियसली जैसे कि कैटेगरी अगर बताऊं तो कुछ कंज्यूमर गुड्स है, चीनी चावल वगैरह हम डेली यूज़ करते हैं, कुछ कैपिटल गुड्स है लाइक ट्रैक्टर है, मशीनरी है, या कुछ वॉर टाइम गुड्स है, टैंक बॉम्ब है, ऐसी बात नहीं करेंगे यहाँ पर, ठीक है, कोई बात नहीं। मतलब बहुत सारी वैरायटी ऑफ गुड्स हैं, उनमें से कोई एक को चूज़ करना या कुछ लिमिटेड गुड्स को चूज़ करना कि किसका प्रोडक्शन करना चाहिए, बहुत डिफिकल्ट टास्क है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यही बात है। और ये प्रॉब्लम के साथ एक खास बात हो रहा है, जैसे ही तुम चूज़ भी कर लेते हो कि कितने मोबाइल फ़ोन तुम बनाओगे, मोबाइल फ़ोन बनाओगे, चलो सिलेक्शन कर ही लिया, अगर चूज़ कर लिया कि कौन सी गुड्स का प्रोडक्शन करोगे, तो प्रॉब्लम ये साथ में होती है कि उसकी कितनी क्वांटिटी बनानी चाहिए। ये कैसे होता है यार, अभी एप्पल के, सैमसंग के, वीवो, ओप्पो, ठोपो, टोको, तो पता नहीं कितनी सारी कंपनी चल रही है जिसके मोबाइल फ़ोन चल रहे हैं। अब सबके अपने अपने बिक रहे हैं, तुमने भी अपने मोबाइल फ़ोन बना लिए, तो तुम्हारे सामने समस्या रहेगी कि कितनी क्वांटिटी के मोबाइल फ़ोन मुझे बनाने हैं। मान लो एक देश के अंदर सौ लोग हैं, अब सौ में से पचास बंदे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं, पचास बंदे एप्पल का फ़ोन यूज़ करते हैं, तो ये तो खरीद ही रहे हैं इनके फ़ोन, तो तुम कितने फ़ोन बनाओगे? सौ लोगों के लिए फ़ोन बनाओगे, पचास लोगों के लिए फ़ोन बनाओगे? बड़ी प्रॉब्लम है। पचास के लिए बनाया तो भी दिक्कत है, वो ऑलरेडी किसी और का खरीद रहे हैं, है ना। तो दिक्कत रहती है हमेशा कि कितने फ़ोन बनाने हैं कि लोग हमारा फ़ोन खरीद ही लेंगे, या कितना प्रोडक्शन करना है, हाउ मच टू प्रोड्यूस बोल सकते हैं, इसी के साथ जुड़ी हुई प्रॉब्लम है। फिर हाउ टू प्रोड्यूस प्रॉब्लम है, ये प्रोडक्शन टेक्निक से रिलेटेड प्रॉब्लम है कि हमें कौन सी प्रोडक्शन की टेक्निक का इस्तेमाल करना है। यार दो तरीके की प्रोडक्शन टेक्निक होती है मेनली यहां जो बोली गई है, एक है लेबर इंटेंसिव। लेबर इंटेंसिव, ये इंटेंसिव का मतलब क्या होता है? इंटेंसिव का मतलब होता है ज्यादा, ऐसी टेक्नोलॉजी जिसमें लेबर का ज्यादा इस्तेमाल किया जाए उसको बोलते हैं लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी। एक होती है कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, तो ऐसी टेक्नोलॉजी जिसके अंदर कैपिटल का ज्यादा इस्तेमाल किया जाए, लेबर का कम इस्तेमाल किया जाए। तो जितने भी हाई टेक टेक्निकल काम होते हैं उनके अंदर कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, और जो फील्ड से रिलेटेड काम होते हैं, मार्केटिंग की बात कर लो, फील्ड पर जा जाकर सामान बेचना है, या एग्रीकल्चर की बात कर लो, या नेचुरल रिसोर्सेज में माइनिंग की बात कर लो, वहां पर लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। कोल वोल की भी बात कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। और बाकी समय के हिसाब से टेक्निक बदलती भी रहती है, बट जिस चीज़ का आप प्रोडक्शन कर रहे हो उस चीज़ के प्रोडक्शन में किस चीज़ की ज़रूरत है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी की या कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी की, ये चूज़ करना एक मुश्किल काम है, इसलिए ये दूसरे नंबर की सेंट्रल प्रॉब्लम है। इस सेंट्रल प्रॉब्लम का एक नाम और है, इसको problem of allocation of resource भी बोलते हैं, ये आ जाएगा। Problem of reallocation of resource भी बोलते हैं, ये भी आ जाएगा, ठीक है। थर्ड नंबर की है फॉर हुम टू प्रोड्यूस, किसके लिए तुम्हें प्रोडक्शन करना है, अमीर आदमी के लिए या गरीब आदमी के लिए, ये तीसरे नंबर की सेंट्रल प्रॉब्लम है, ठीक है जी।
इसको बोलते हैं इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम है ये, अमीरों और गरीबों के बीच में कौन सी को चूज करना है आपको या दोनों को चूज करना है, क्या हिसाब किताब बनाना है, उस चीज की प्रॉब्लम है। अब चौथे नंबर की problem, what provisions are to be made for economic growth, ये अब आई है आईसीआई के मॉड्यूल में, इसलिए इस प्रॉब्लम को अच्छे से एक्सप्लेन किया है, इसके लिए तुम्हारे पास सब्जेक्ट मैटर लिखा हुआ है। तो भाई चौथे नंबर की प्रॉब्लम येलो कलर कर देता हूं, चौथे नंबर की सेंट्रल प्रॉब्लम यही है, what provisions should be made for economic growth. Provision का मतलब बना, सोच लो आप, कोई रूल सोच लो, फ्यूचर की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए कौन से रूल बनाने चाहिए। रूल मतलब कानून नहीं बना रहे यहां पर, अब खुद से ही हम अपने बारे में सोच रहे हैं, ऐसा सोच लो। यानी रिसोर्सेज को इस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए कि वो अभी भी इस्तेमाल हो जाए और भविष्य की जनरेशन के लिए भी इस्तेमाल हो जाए। यानी यहां पर फ्यूचर पर्सपेक्टिव की बात हो रही है कि भविष्य में क्या होगा। ये चौथी प्रॉब्लम है भाई। यहां पर एक लाइन लिखी जाती है, a society has to decide how much saving and investment, यानी how much sacrifice of current consumption should be made for future progress. भविष्य की तरक्की के लिए अभी क्या सेक्रीफाइस करना है, ये चौथे नंबर की सेंट्रल प्रॉब्लम बताती है। ठीक है, तो ऐसे कुछ वर्ड्स यहां पर देखने को मिलेंगे। अगर मैं सामने से हट जाऊं तो आप वीडियो को पॉज करके इसको अच्छे से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात आनी नहीं चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हमारा मेन मुद्दा एमसीक्यू जल्दी आने वाले हैं, आपका वेट खत्म होने वाला है, क्योंकि एमसीक्यू ही आज की क्लास का मेन अट्रैक्शन है, वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो एक लास्ट बात आपसे डिस्कस कर लूँ, डिस्कस करनी ज़रूरी है, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम। तीन तरीके के रहने के तरीके होते हैं, है? तीन तरीके के रहने के तरीके होते हैं, मतलब इकोनॉमी के तीन टाइप्स हैं पूरी दुनिया के अंदर। एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, दूसरा सोशलिस्टिक इकोनॉमी, तीसरा मिक्स्ड इकोनॉमी। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को हम फ्री इकोनॉमी भी बोलते हैं, इसको हम फ्री मार्केट इकोनॉमी भी बोलते हैं, इसको हम लेजेस फेयर इकोनॉमी भी बोलते हैं, इसको हम एंटरप्रेन्योर इकोनॉमी भी बोलते हैं। इतने सारा नाम नहीं लिख पाते हैं यहाँ पर। सोशलिस्टिक इकोनॉमी को हम प्लान्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं, इसको हम दोस्तों सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी भी बोलते हैं। ठीक है, और मिक्स्ड इकोनॉमी को सिर्फ मिक्स्ड इकोनॉमी बोल लो आप। यहाँ पर यहाँ पर एक वर्ड यूज किया जाएगा बार बार जिसका नाम है इकोनॉमिक डिसीजंस। इकोनॉमिक डिसीजंस, इसके ऊपर इन तीनों की डेफिनेशन बना दूंगा, ध्यान रखना। इकोनॉमिक डिसीजन मतलब पैसों से रिलेटेड डिसीजन, यानी कितना प्रोडक्शन करना है ये भी पैसों का ही डिसीजन है, क्योंकि कितना पैसा लगाओगे उससे रिलेटेड बात हो रही है।
और किस चीज़ का प्रोडक्शन करना है मेनली, हर कंट्री में अलग डिसीजन हो सकते हैं। कोई कंट्री कहती है कि गन का प्रोडक्शन कर सकते हो, कोई कंट्री कहती है गन नहीं बना सकते। कहीं पर बोलते हैं कि वीट का प्रोडक्शन ज़्यादा करना है, कहीं पर बोलते हैं वीट का प्रोडक्शन कम करना है। हर कंट्री में अलग डिसीजन होते हैं। कंजम्पशन किस चीज़ का करना है, किसी कंट्री के अंदर बम पटाखे फोड़ना अलाउड है, किसी कंट्री के अंदर बम पटाखे फोड़ना अलाउड नहीं है, तो कंजम्पशन की बात हो गई। किसी कंट्री में सेविंग करना अलाउड है और किसी कंट्री में सेविंग के ऊपर टैक्स लगता है। कमेंट सेक्शन में बता दो आपको किसी कंट्री का नाम पता है तो कि सेविंग के ऊपर किस कंट्री पे टैक्स लगता है, ठीक है। किसी कंट्री में सट्टे में पैसा इन्वेस्ट करना अलाउड है, किसी कंट्री में सट्टे में पैसा इन्वेस्ट करना अलाउड नहीं है। तो यार ये सारे डिसीजन पैसों के डिसीजन होते हैं। जिस देश के अंदर ये सारे डिसीजन सरकार लेती है उस देश को बोलते हैं वो सोशलिस्टिक इकोनॉमी है। जिस देश के अंदर ये सारे डिसीजन मार्केट अपने आप खुद ले सकती है उसको बोलते हैं वो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। जिस देश के अंदर ये डिसीजन सरकार भी ले रही है, प्राइवेट सेक्टर के लोग भी ले रहे हैं, यानी मार्केट भी ले रही है, उसको बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी है। बेसिकली कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का अगर आज के टाइम में बात करूं तो अमेरिका और जापान बोल सकते हो। सोशलिस्टिक इकोनॉमी के एग्जांपल में चाइना, रशिया, चेकोस्लोवाकिया जैसी कंट्री आ जाएगी। और मिक्स्ड इकोनॉमी का एक बड़ा भरपूर एग्जांपल हमारा प्यारा भारत, जय हिंद जय भारत, इंडिया है, ठीक है। अब इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का कि प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो जाए, लोगों के पास ज़्यादा पैसा आ जाए, ज़्यादा रिसोर्सेज आ जाए। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है सोशल वेलफेयर। सरकार चाहती है सारे डिसीजन मैं खुद लूं इस तरीके से कि इकोनॉमी यानी देश का भला होता रहे। सोशल वेलफेयर, चाइना की सरकार यही चाहती है कि चाइना की तरक्की हो जाए आगे, चाहे चाइना के लोगों की ऐसी तैसी होती रहे, लेकिन चाइना की तरक्की हो जाए आगे, ऐसा चाहती है वो, ठीक है। तो इसलिए चाइना के अंदर थोड़ी सी फ्रीडम वगैरह नहीं है, लेकिन चाइनीज इकोनॉमी टोटल में आके प्रोडक्शन तो ज़्यादा ही कर रही है। हाँ? मिक्स्ड इकोनॉमी में गवर्नमेंट और मार्केट दोनों मिलकर डिसीजन लेते हैं, ऐसा नहीं कि दोनों मीटिंग करते हैं इकट्ठी। कुछ डिसीजन मार्केट अपने आप ले रही है, कुछ डिसीजन गवर्नमेंट अपने आप ले रही है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात है ही नहीं। अब वक्त आ गया है कि आपको एमसीक्यूज, आईसीआई मॉड्यूल के एमसीक्यूज करा दूं। एक बार मैं स्क्रीन के सामने सेटता हूं दोस्तों, ताकि आप चीजों को क्लियर कट समझ लो। तो दोस्तों अब शुरू हो रहे हैं आपके एमसीक्यू, 35 एमसीक्यू है टोटल मिला के 35 एमसीक्यू। तो आपको ध्यान क्या रखना है एमसीक्यू सॉल्व करते टाइम, पहली बात तो जब मैं आपको क्वेश्चन रीड करा दूंगा आप अपनी वीडियो को पॉज कर देना, पॉज करते ही उसका आंसर जो तुम्हारे दिमाग में चल रहा है वो कमेंट सेक्शन में डाल देना, और फिर मैं उसका सही आंसर बताऊंगा तो आप अपने आप को चेक भी कर लेना कि आपके अंदाजे किस हद तक ठीक होते हैं। मतलब खुद कमेंट करना और खुद चेक करना, इससे मुझे ही पता लगेगा कि कितने बच्चों ने प्रैक्टिस की है, कितने बच्चे जुड़े हुए हैं, और दूसरा मुझे ये भी आइडिया हो जाएगा कि कितने बच्चे सही सोचते हैं। वो तो आप ही बताओगे सही सोचते हैं तो मतलब तब प्रैक्टिस करके ही पता लगता है यार। और फिर आपको पता है कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक गिवन है, आप वहाँ से अपनी डीपीपीज को प्रैक्टिस कर सकते हो। PW की ऐप पे आपको मिल जाएगी, तो ऐप पे जाओ, वहाँ से प्रैक्टिस भी कर लो। एक प्रैक्टिस मैं करा रहा हूँ, एक प्रैक्टिस आप वहाँ पर करोगे, आपको उसके सोल्यूशन भी मिल जाएंगे। रिटर्न सोल्यूशन की बेसिकली बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन लिखने मतलब आने स्टार्ट होंगे। आने से पहले और कुछ मैं आपको बता दूं, जितना कंटेंट मैंने कराना था वो करा दिया, उसके अलावा काफ़ी सारे कंटेंट जो अगर आपको लग रहा हो कि सर आपने अभी तक नहीं कराया, वो एमसीक्यू में ही पता लगेगा। जैसे कि एमसीक्यू में आपको बताता हूँ, किसी कमोडिटी का प्राइस जो मार्केट फोर्सेस ने डिसाइड किया है उसको बोलते हैं मार्केट प्राइस, ठीक है। और यार जो प्राइस गवर्नमेंट डिसाइड करती है, गवर्नमेंट एक एक्सटर्नल मैटर ना किसी कंपनी का, तो उस प्राइस को बोलते हैं एडमिनिस्टर्ड प्राइस। एक एमसीक्यू ऐसा भी आएगा जहां पर गवर्नमेंट ही प्राइस डिसाइड कर देगी, उसको बोलेंगे एडमिनिस्टर्ड प्राइस। तो ऐसे कॉन्सेप्ट्स बाद में रिवील होंगे। जैसे कि और भी कॉन्सेप्ट आता है, लाइक कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के अंदर सेंट्रल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती है market forces of demand and supply, ठीक है। सोशलिस्टिक इकोनॉमी में सेंट्रल प्रॉब्लम या इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है through the centrally planned authority, planned authority एक गवर्नमेंट बनाती है, और मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर गवर्नमेंट और मार्केट दोनों मिलकर सॉल्व करती है। ऐसी कुछ बेसिक बातें एमसीक्यू में रिवील की जाएंगी। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने पेश किया जा रहा है, इसके चार ऑप्शन है, आसान लेवल का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को पेन का कलर चेंज करेंगे, अभी तक जो नहीं किया ये वाला करते हैं। चलो देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है question, economist regard decision making as important because, economist regard decision making as important because of four options. यानी इकोनॉमिस्ट बेसिकली डिसीजन मेकिंग को इतना इंपॉर्टेंट क्यों मानते हैं, यानी इकोनॉमिस्ट ये क्यों कहते हैं कि डिसीजन लेना जरूरी है, है? किस लिए कहते हैं? चार ऑप्शन है हमारे पास, वैसे बात कर देता हूं। डिसीजन लेना इसलिए जरूरी है, यानी चॉइस किस लिए जरूरी है ये पूछ रहा है। चॉइस इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारे पास सब कुछ अनलिमिटेड नहीं है, लिमिट में चीजें अवेलेबल हैं, इसलिए डिसीजन लेना है। अगर एक दूध वाले के पास लिमिटेड दूध अवेलेबल है तो उसको डिसाइड करना पड़ता है इस दूध से लस्सी बनानी है या घी बनाना है या दही बनानी है या मक्खन या चाय या कॉफ़ी या सीधा दूध पी जाना है, क्या डिसाइड, लिमिटेड है ना। अनलिमिटेड दूध होता ना तो वो दूध भी पीता, चाय भी, कॉफ़ी भी, लस्सी भी, मक्खन भी, चीज़ भी, बटर भी, शटर भी, मटर भी, टटर भी, सब कुछ बनाता, मतलब जो हो सकता है उससे, है ना। तो इसलिए डिसीजन लेने किस लिए जरूरी है बताया। चलो जी, ऑप्शन हमारे पास चार। तो लिखा है पहला, और मतलब तुम्हें बताना है चॉइस लेनी क्यों जरूरी है, चॉइस क्यों ली जाती है इकोनॉमिक्स में, ठीक है। तो पहला, the resources required to satisfy our unlimited wants and needs are finite और स्केर्स। मतलब कह रहा है फाइनाइट का मतलब होता है लिमिटेड, ठीक है, स्केर्स का मतलब शॉर्टेज है एक तरीके से मान सकते हो। तो कह रहा है कि चॉइस लेनी इसलिए जरूरी है क्योंकि जो रिसोर्सेज है ना, जो हमारे हमारी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए बने हैं, वो रिसोर्सेज लिमिट में है, यानी फाइनाइट है, इनफाइनाइट नहीं है, फाइनाइट है। बात तो ठीक लग रही है, हमारी वांट्स वैसे भी अनलिमिटेड होती है, human wants are unlimited, you guys know very well, ठीक है। Second option, it is crucial to understand how we can best allocate our scarce resources to satisfy society's unlimited wants and needs. यानी क्रूशियल का मतलब थोड़ा मुश्किल है, ये मुश्किल है कि सोसाइटी में रिसोर्सेज जो स्केयर्स हैं, यानी शॉर्टेज है जिन रिसोर्सेज की, उसको किस तरीके से एलोकेट किया जाए ताकि लोगों की अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई किया जाए। बड़ा मुश्किल काम है ना कि किस, किस तरीके से रिसोर्सेज को बांटना है। हाँ ये मैं जानता हूँ ये माइक्रो इकोनॉमिक्स की बहुत घटिया और वाहियात लैंग्वेज के बारे में बात हो रही है, लेकिन आपको ऐसे एमसीक्यू ऐसी लैंग्वेज के अंदर करने पड़ेंगे ताकि आप यहाँ प्रैक्टिस करके पेपर में नंबर स्कोर कर लो। ठीक है, थर्ड नंबर पे लिखा है resources have alternative uses. Alternative का मतलब होता है मैनी यूजेस, है ना, बहुत सारे यूज हैं। अब दूध के बहुत सारे यूज हैं, इसलिए चॉइस लेनी पड़ रही है। अगर सिर्फ एक ही बात होती कि दूध से कॉफी बनती तो तुम किसी और चीज़ के बारे में सोच ही नहीं सकते थे। लस्सी दिमाग में नहीं आती, दही दिमाग में नहीं आती, घी दिमाग में नहीं आता। उसके बहुत सारे यूज़ हैं, इसलिए वो सब यूज़ दिमाग में आए हैं, तो हमें उसमें से क्या चूज़ करना है वो प्रॉब्लम बन गई है, है ना। तो ये भी एक चीज़ है। इन शॉर्ट आपको बताता हूँ हमें चॉइस क्यों लेनी पड़ती है, क्योंकि ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड वांट्स है हमारे पास, पहला रीजन ये। दूसरा, रिसोर्सेज अपने आप में लिमिटेड है, रिसोर्स भी अनलिमिटेड होते तो बात ही क्या थी। तीसरा, रिसोर्सेज के ऑल्टरनेटिव यूज है। ये तीन कारण होते हैं कि हमें चॉइस लेनी पड़ती है, और ये तीनों कारण मेंशन है इन तीनों ऑप्शन में। तो चौथा ऑप्शन दोस्तों ऑल ऑफ द अबव है। अब आपने वीडियो पोस्ट करनी है, ये तो सैंपल एक तरीके से, ठीक है ना, आपको आंसर पता ही लग गया होगा। सैंपल एक तरीके से, ऐसे में वीडियो पोस्ट करके अपना कमेंट सेक्शन में आंसर डालना और फिर देखना कि मैंने क्या बताया। तो यार ये तीनों ऑप्शन ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन डी के साथ जाएंगे, डी सही बन रहा है, ठीक है ना। ये पहला क्वेश्चन हो गया है। अब दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, दूसरा क्वेश्चन पढ़ा दूंगा, फिर कमेंट सेक्शन में आंसर देना, वीडियो पोस्ट करके फिर मेरी बातों पे ध्यान देना। तो लिखा है business economics is, business economics की डेफिनेशन के बारे में पूछना चाह रहा है। लिखा है abstract and applies the tools of micro economics. Business economics micro economics का एक हिस्सा भी है और उसके टूल्स को भी अप्लाई करता है, पहला ऑप्शन। दूसरा, involve practical application of economic theory in business decision making. Practical application मतलब प्रैग्मेटिक एप्लीकेशन इसके अंदर इन्वॉल्व होती है, और ये इकोनॉमिक थ्योरी को बिजनेस डिसीजन में सच्चाई में असली में इस्तेमाल करता है ताकि डिसीजंस लिए जा सके। अगला, incorporate tools from multiple disciplines. Discipline का मतलब यहां मान लो आप सब्जेक्ट, अलग अलग सब्जेक्ट से भी ये टूल्स उठाकर, इनकॉर्पोरेट का मतलब वैसे तो रजिस्टर्ड करना होता है, कंपनी की इनकॉर्पोरेशन हो रही होती है तो मतलब कंपनी की रजिस्ट्रेशन हो रही होती है, यहां पर आप मान लो इस्तेमाल है, तो अलग अलग सब्जेक्ट के टूल्स भी business economics इस्तेमाल करती है। या फिर सिर्फ बी और सी दोनों ऑप्शन ठीक है, डी ये बोल रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने, फटाक से कमेंट सेक्शन में बताना है। ये सैंपल चल रहे हैं अभी, एक दो क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आप रूटीन में आओगे, फिर धीरे धीरे वही तरीका अपनाने लगोगे जो मैं बता रहा हूँ। ठीक है जी, मैं आपको बता दूं, पहले ऑप्शन को एनालाइज करते हैं। हाँ, माइक्रो इकोनॉमिक्स के टूल्स को तो अप्लाई अप्लाई करता ही है business economics, हालांकि माइक्रो इकोनॉमिक्स business economics का हार्ट भी माना जाता है।
लेकिन माइक्रो इकोनॉमिक्स का हिस्सा नहीं है business economics. Business economics applied economics का हिस्सा है, ठीक है। तो पहले वाला ऑप्शन गलत हो जाता है दोस्तों, एब्स्ट्रैक्ट नहीं है उस वजह से। हाँ, फिर इसके अंदर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है जो इकोनॉमिक थ्योरी को बिजनेस डिसीजन मेकिंग में यूज कराती है, वो भी ठीक है। और मल्टीपल डिसीजन की चीजों को business economics यूज कर रहा है, बिल्कुल सही। इकोनॉमिक्स और मैथ्स दोनों को यूज कर रहा है भैया। स्टैटिस्टिक्स यूज होती है इसमें, इसमें मैथमेटिकल टूल्स यूज होते हैं। अब तुम कहोगे सर कैसे यूज होते हैं ये? भैया डेटा उठाया जाता है, डेटा के ट्रेंड को एनालाइज किया जाता है और उसके बेसिस पर डिसीजन लिए जाते हैं। यानी, यानी मान लो कि किसी की डिमांड की बात हो रही है तो बीते हुए दस साल तक देख लिया कि हाँ भाई जो हम सामान बना रहे हैं उसकी डिमांड रही है या नहीं रही है, तो फिर आगे भी रहेगी या नहीं रहेगी। एक सैंपल प्रॉब्लम मैंने आपसे डिस्कस किया है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जहाँ पर डिसाइड किया जाता है। तो बी और सी दोनों ऑप्शन ठीक है, तो यहाँ डी बन रहा है, डी के साथ जाएंगे, डी एकदम एक्यूरेट ऑप्शन है, ठीक है जी। ये क्वेश्चन बिल्कुल सही से देख लो। थर्ड पे आते हैं, लिखा है in economics we use the term scarcity to mean, यानी इकोनॉमिक्स में स्केरसिटी का मतलब क्या होता है? ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने, absolute scarcity and lack of resources in less developed countries. अच्छा, दो वर्ड होते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट, एक होता है रिलेटिव। दोनों, एब्सोल्यूट का मतलब अपने आप में ही, रिलेटिव का मतलब कंपैरिजन में। तो एब्सोल्यूट स्केरसिटी मतलब अपने आप में ही शॉर्टेज है, ठीक है, और रिसोर्सेज की कमी है उन कंट्रीज में जहां पर डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं हुई है, लेस डेवलप्ड कंट्रीज यानी डेवलपिंग कंट्रीज बोल सकते हो, इंडिया और चाइना दोनों डेवलपिंग कंट्रीज है, ऐसी कंट्री, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन दिया है रिलेटिव स्केरसिटी, यानी किसी की कंपैरिजन की बात हो रही है, यानी scarcity in relation to the wants of the society, यानी सोसाइटी को जितना चाहिए उससे कंपैरिजन कर रहे हैं कि चीजों की अवेलेबिलिटी उतनी है या नहीं है। Third option, scarcity during times of business failure and natural calamities. Natural calamities का मतलब होता है आपदा, अर्थक्वेक, फ्लड वगैरह, ये सब चीजें। तो यार scarcity during the time of business failures, जब बिजनेस नहीं चल रहे होते हैं, परेशानी आ रही होती है बिजनेस के अंदर, रिसेशन का टाइम होता है, तब स्केरसिटी का मतलब हम इकोनॉमिक्स में इस्तेमाल करते हैं? नहीं, ये ऑप्शन तो गलत साफ है। फिर scarcity caused on account of excessive consumption by the rich, जब अमीर लोग ज्यादा सामान इस्तेमाल करते हैं तब चीजों की कमी हो जाती है, तो उसको स्केरसिटी बोलते हैं। किसको स्केरसिटी बोलते हैं भाई, आपको बताना है, ठीक है। मैं सामने से हट रहा हूं तो सही ऑप्शन आपको टिक करना है, और समय हो गया होगा। तो दोस्तों रिलेटिव स्केरसिटी की बात करते हैं हम, scarcity in relation to the wants of the society, society यानी ह्यूमंस की वांट्स अनलिमिटेड है, तो ऑप्शन बी ठीक है, यहाँ बी के साथ जाएंगे भाई, बी लिख दिया, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन पे आएंगे। फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने लिखा है, what implications does resource scarcity have for the satisfaction of wants.
वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए हमारे रिसोर्स स्केर्सिटी की क्या एप्लीकेशन है, इम्प्लीकेशन है, मतलब क्या इस्तेमाल हो रहे हैं। चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, आपको सही बताना है। यानी लिखा है not all wants can be satisfied, मतलब सबकी वांट्स सेटिस्फाई नहीं हो सकती, ठीक है। We will never be faced with the need to make choice, we will never be faced with the need to make choice, हम जरूरतों को आगे कभी फेस नहीं करेंगे चॉइस के लिए, गलत option. We must develop ways to decrease our individual wants, यानी क्या हमें कोशिशें करनी चाहिए कि अपनी वांट्स को हम कम करने लगे, ठीक है। या the discovery of new natural resources is necessity to increase our ability to satisfy wants, यानी कह रहा है कि नए चीज़ों की खोज करो, जैसे कि कार चलाने के लिए पेट्रोल चाहिए था, ठीक है, डीजल चाहिए था, ठीक है, हमने सीएनजी की खोज करी, पीएनजी की खोज करी, हाइड्रोजन की खोज करी, इलेक्ट्रिक व्हीकल चल रहे हैं, ठीक है, इन चीज़ों की खोज करें नए रिसोर्सेज की, है ना। तो क्या कह रहा है, जो रिसोर्स की स्केर्सिटी हम यूज करते हैं ह्यूमन वांट से रिलेटेड, उसमें चारों में से कौन सा ऑप्शन सूटेबल बैठ रहा है, यानी जिसकी हम पढ़ाई कर रहे हैं बेसिकली। तो ऑप्शन यहां पर जो सूटेबल बैठ रहा है वो कह रहा है कि सारी की सारी वांट्स को कभी सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, ये या ये, we will never be faced with the need to make choices, B option. इन दोनों में से एक बता दो, नीचे के दोनों तो गलत ही हैं, ये वाला मैंने वैसे ही गलत बता दिया था आपको। तो not all wants can be satisfied, A के साथ जाएंगे, ए हमारा ठीक है। आपका, आपको एक बात बता दूं, सेंट्रल प्रॉब्लम कोई बोलेगा लेस डेवलप्ड कंट्रीज में ज़्यादा होती है या मोर डेवलप्ड कंट्रीज में ज़्यादा होती है। यार सेंट्रल प्रॉब्लम हर एक कंट्री में होती है, और ऐसा नहीं है कि किसी जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज है उसमें ज़्यादा होंगी या मोर डेवलप्ड कंट्रीज हैं उसमें कम होंगी, सब कंट्रीज में एग्जिस्ट करती हैं। तो चॉइस की प्रॉब्लम हर जगह है दोस्तों, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये लिखा है which of the following is normative statement. जब जब नॉर्मेटिव की बात हो तो मतलब फ्यूचर की बात हो रही है कहीं ना कहीं, जब जब ऐसा लिखा हो तो सोचो शुड लिखा होगा, कहीं ना कहीं शुड लिखा होगा, ऑट टू भी लिखा होगा। ये ट्रिक है इसको सॉल्व करने की। तो आपने चार लाइनें पढ़नी है। Planned economies allocate resources via government departments, मतलब ही नहीं समझना, मैं कह रहा हूं वो जो वर्ड लिखे होंगे वही देखना है। Most transitional economies have experienced problems of falling output and rising prices over the past decades, ऐसा भी कुछ नहीं है, शुड वुड तो कुछ है ही नहीं यहाँ पर। हाँ, there is a greater degree of consumer sovereignty in market economies than planned economies, ऐसा कुछ नहीं लिखा। फिर लिखा है reducing inequality should be major priority for the mixed economy. मुझे पता है टाका मार गए होगे, तुम्हें पता लग गया होगा कौन सा सही आंसर है, ठीक है ना।
तो जहां नॉर्मेटिव की बात होती है वहां देखो आ, ये लिखा है शुड बी, है ना, तो आपको दिख गया होगा बिल्कुल। तो यार इसको ही ठीक करेंगे हम, अपने इसी आंसर के साथ जाएंगे, डी ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। जहाँ ट्रिक यूज़ हो जाती है वहाँ ज़्यादा टाइम वेस्ट करना नहीं होता। वैसे पेन का कलर फिर से चेंज करेंगे। और दोस्तों मैं सामने से हटता हूँ, फिर अगले क्वेश्चन पे आएंगे। अगला क्वेश्चन नंबर छः आपके लिए पेश किया जाता है। In every economic system scarcity imposes limitations on, पहले क्वेश्चन समझ लो, हर एक इकोनॉमिक सिस्टम की बात कर रहा है, मतलब टाइप्स ऑफ इकोनॉमी की बात कर रहा है। कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी भी है, सोशलिस्टिक इकोनॉमी भी है, मिक्स्ड इकोनॉमी भी है। चाहे कोई भी इकोनॉमिक सिस्टम हो इन तीनों में से, तो स्केरसिटी लिमिट किस पे डाल देता है, लिमिटेशन मतलब लिमिटाइज किसको कर देता है, ठीक है। लिमिटेशन का मतलब हमेशा नुकसान नहीं होता, डीमेरिट नहीं होता। लिमिटेशन का मतलब एक दायरा सेट भी करना होता है, लिमिट सेट भी करना होता है। तो यहां लिखा है household, business firms, government and nations as a whole, इन सब पर लिमिट सेट करता है हर एक इकोनॉमिक सिस्टम की बात हो रही है तीनों के तीनों। या फिर लिखा है household, business firms but not the government, government पे नहीं करता। या फिर लोकल एंड स्टेट गवर्नमेंट पे करता है बट फेडरल गवर्नमेंट पे नहीं करता। अच्छा, फेडरल गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है यार? चाइना की जो गवर्नमेंट है वो फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, वो एक यूनिटी गवर्नमेंट है। अमेरिका और इंडिया की गवर्नमेंट है ना, फेडरल गवर्नमेंट है, मतलब डिवाइडेड गवर्नमेंट है नीचे तक, ठीक है ना। तो ये पता नहीं क्या कहना चाह रहा है, ये दोनों ही फेडरल गवर्नमेंट से रिलेटेड ही ऑप्शन है, मतलब सी के अंदर दोनों बातें। Household and government but not business firms, यानी किसके ऊपर ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, स्केरसिटी की लिमिट कहां तक है, यानी ये कह रहा है कि फेडरल गवर्नमेंट के पास नहीं है लिमिटेड, मतलब इसके लिए स्केरसिटी होती नहीं, बिजनेस फर्म के लिए स्केरसिटी होती नहीं, इस ऑप्शन में ये कह रहा है। ये कह रहा है कि गवर्नमेंट के लिए स्केरसिटी नहीं होती, और ऑप्शन ए कह रहा है हर चीज के लिए स्केरसिटी होती है। यार हर चीज के लिए स्केरसिटी होती है भाई, ऑप्शन ए ठीक है, ए के साथ जाएंगे फटाक से। दिख रहा है ना आपको इस कलर से? हाँ, मैं बाद में कलर चेंज करने की कोशिश करूंगा। तो सामने से हटता हूं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने पेश किया जाता है और लिखा है micro economics is also called dash economics. ओ बेटे, माइक्रो इकोनॉमिक्स को कौन सी इकोनॉमिक्स के नाम से और जान, अच्छा माइक्रो नहीं लिखा भाई, मैक्रो लिखा है। मैक्रो का दूसरा नाम क्या है बेसिकली वो बताना है आप लोगों ने। चार ऑप्शन आपके सामने है, applied economics, aggregate economics, experimental economics या इनमें से कोई नहीं। फटाक से बताना है आपको आंसर कि क्या बोलते हैं। और भाई साहब अगर आपको यहाँ कुछ चीज़ें डिस्कस करने के लिए बताऊं तो मैक्रो इकोनॉमिक्स का वैसे दूसरा नाम है theory of income and employment.
ये दूसरा नाम है, लेकिन इसको हम एग्रीगेट Economics भी बोलते हैं। खैर ये तो फैक्ट है, फैक्ट में तो कुछ ऑप्शन एनालाइज करने ही नहीं होते, तो बी के साथ जाएंगे, बी हमारा सही आंसर है। ये पेन का कलर ठीक लग रहा है, हाँ ये ठीक लग रहा है एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है ना। और माइक्रो Economics का दूसरा नाम प्राइस थियरी भाई। हाँ तो भाई ये क्वेश्चन सॉर्टेड है। सात क्वेश्चन हो गए हैं, आठवें क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। लिखा है an example of positive economics analysis would be, positive economics example देना मतलब should be ought to be नहीं होना चाहिए, व्हाट इज यानी करंट सिचुएशन से रिलेटेड बात होनी चाहिए। जैसे कि मैंने बताया था इंडिया इज ओवर पॉपुलेटेड एक एग्जाम्पल है पॉजिटिव Economics का। तो यहाँ पर चार ऑप्शन पढ़ के पॉजिटिव Economics का एग्जाम्पल पता लगाना है। आसान काम है भाई, कोई मुश्किल काम नहीं है। तो चार ऑप्शन हमारे सामने लिखे हुए हैं और यहाँ नीचे से पढ़ता हूँ, चलो नीचे से पढ़ता हूँ, इस बार ऑप्शन डी पढ़ रहे हैं। Deciding how to distribute the output of the economy, ये डिसाइड करना कि इकोनॉमी का आउटपुट कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, या फिर determining the fair price for the food, price decide करना डिमांड और सप्लाई के हिसाब से, ये पॉजिटिव Economics है। या determining how much income each person should be guaranteed, should be आ गया, ये पॉजिटिव Economics नहीं है, नॉर्मेटिव है भाई, ये तो ये तो गलत ही हो गया वैसे ही, शुड बी और टू बी उसमें होता है। या an analysis of the relationship between the price of food and quantity of purchased, इनके बीच में एनालिसिस। तो फैक्ट कहां नजर आ रहा है आपको चारों में से? देखो लोग पता कर लेते हैं, वैसे यहां पर अगर मैं बताऊं तो कॉन्टिन्यूअस टेंस लग रहा है, मतलब डिटरमाइनिंग चीजें हो रही हैं, एक्चुअल क्या है डिसाइडिंग चीजें हो रही हैं, ठीक है। तो ये दोनों भी गलत ऑप्शन हो गए। यहां पर एनालिसिस है जो रिलेशनशिप बता रहा है किसके बीच में, प्राइस के बीच में और उसकी डिमांड के बीच में, क्वांटिटी परचेज के बीच में। तो वो एनालिसिस फैक्ट है, फैक्ट से रिलेटेड चीजें हमारे पास पॉजिटिव Economics का हिस्सा होती है। और मैंने बोला था पेन कलर चेंज करके बताऊंगा, हरा, ए, ए के साथ जाएंगे दोस्तों, ये हमारा सही ऑप्शन है। अब आते हैं एक बार एग्जाम्पल नंबर नाइन पे, एग्जाम्पल नंबर नाइन नहीं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। और ये भाई साहब बोल रहे हैं, क्वेश्चन लिखा है a study of how increase in the corporate income tax rate. क्या लिखा है ये देखो, कॉर्पोरेट इनकम टैक्स होता क्या है, एक कंपनी को सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है मान लो, तो कंपनी अपने प्रॉफिट का क्या करती है, एक हिस्सा टैक्स के तौर पे सरकार को देती है, मान लो ट्वेंटी फाइव रुपया उसने सरकार को टैक्स के तौर पे दे दिया, फिर कुछ पैसे अपने मालिकों को देती है, मान लो पच्चीस रुपया उसने अपने मालिकों को दे दिया, और बाकी जो पचास रुपये बच गए इसको कंपनी बोलती है ये हमारे रिजर्व हो गए हैं, या ये वो प्रॉफिट है जिसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया है, this is undistributed profit, right. और दोस्तों ये जो उसने अपने मालिकों को, ऑनर्स को डिस्ट्रीब्यूट किया है, इस प्रॉफिट के हिस्से को बोलते हैं डिविडेंड। और जो टैक्स कंपनी अपने प्रॉफिट के ऊपर सरकार को देती है, इस टैक्स को बोलते हैं कॉर्पोरेट टैक्स।
तो उस टैक्स की बात हो रही है। ये वो टैक्स है जो एक कंपनी ने अपने प्रॉफिट के ऊपर सरकार को दिया है, बस उसकी बात हो रही है। तो अगर कॉर्पोरेट इनकम टैक्स बढ़ा दिया जाए, यानी कॉर्पोरेट प्रॉफिट टैक्स बढ़ा दिया जाए, तो it will affect the national unemployment rate, इसको अफेक्ट करेगा। अच्छा, क्वेश्चन क्या था? कॉर्पोरेट इनकम टैक्स बढ़ा दिया जाए, यानी कंपनी अपने प्रॉफिट पे ज़्यादा टैक्स देंगी, तो इसके लिए देश के अंदर बेरोजगारी ज़्यादा हो जाएगी। हाँ, कंपनी अगर अपने प्रॉफिट पे ज़्यादा टैक्स देगी तो कंपनी को कम पैसे बचेंगे, कंपनी को जब कम पैसे बचेंगे तो कंपनी डिस्करेज हो जाएगी, तो कंपनी डिस्करेज हो जाएगी तो ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं करेगी, ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं करेगी तो अब उसको ज़्यादा एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत नहीं है तो अब एम्प्लॉयज़ को नौकरी से निकाल सकते हैं, या फिर भविष्य में जो एम्प्लॉय नौकरियां देने वाली थी लोगों को, उनको नौकरी नहीं देगी क्योंकि उसका ज़्यादा खर्चा हो रहा है टैक्स के तौर पर, तो इससे कहीं ना कहीं बेरोजगारी बढ़ेगी देश में। तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? ये पूछा है कि एग्जाम्पल किस चीज़ का है। अब ये एग्जाम्पल मैक्रो Economics का है या डिस्क्रिप्टिव Economics का है या माइक्रो का है या नॉर्मेटिव Economics का है, ऐसा कुछ आपसे बोल दिया है। तो भैया अनएम्प्लॉयमेंट जैसी चीज़ें हम पढ़ते हैं मैक्रो Economics में, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये सब चीज़ें, economy as a whole problem है ये। तो ये मैक्रो Economics का एग्जाम्पल है, इसमें ज़्यादा चाय चाय फाई फाई करने की ज़रूरत है नहीं, सीधा सीधा सॉर्टेड है। आगे अब वही वाला पेन का कलर सेलेक्ट कर लेंगे। हमने कर लिया नो क्वेश्चन सॉल्व। अब आ गए दसवें पे, क्या लिखा है? Which of the following does not suggest a macro approach for India? चार ऑप्शन है, कौन सा मैक्रो नहीं है, बस ये बताना है। मैक्रो Economics का वेरिएबल ही सोच लो कि कौन सी चीज मैक्रो Economics से रिलेटेड यहां पर नहीं है, ठीक है। तो चार ऑप्शन है, आसान काम है ये। माइक्रो और मैक्रो वाला क्वेश्चन तो एग्जाम में आने के चांस पूरे पूरे हैं यार। नॉर्मेटिव पॉजिटिव का आना पूरे पूरे है, स्केरसिटी का आना पूरे पूरे है। नौ से बारह क्वेश्चन आएंगे यहाँ से। स्केरसिटी का सोच लो, माइक्रो मैक्रो को सोच लो, नॉर्मेटिव पॉजिटिव का सोच लो, टाइप्स ऑफ इकोनॉमी का सोच लो, आएंगे आएंगे एक एक दो दो क्वेश्चन हर एक टॉपिक से आएंगे। तो आपको बताना है यहाँ पर कौन सा मैक्रो Economics का एग्जाम्पल बेसिकली नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन लिखा है पहला, determining the GNP of India. GNP होता है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ठीक है। Second, finding the causes of failures of ABC limited. ABC limited कोई कंपनी है, उसके फेलियर के कारण पता लगाना। तीसरे पे identifying the causes of inflation in India. Inflation का मतलब महंगाई, इंडिया में जो महंगाई हो गई है किस वजह से हुई है, महंगाई के कारण पता लगाना। या फिर analyse the causes of failure of industry in providing the large scale employment. एक देश रोजगार के, आ, एक कंपनी या इंडस्ट्री की बात हो रही है, एक मार्केट रोजगार के अवसर प्रदान करने में कैसे फेल हो गई उसके बारे में पता लगाना। तो इन चारों में से कौन सा मैक्रो का एग्जाम्पल नहीं लग रहा भाई? जीएनपी, जीडीपी, नेशनल इनकम सब मैक्रो के एग्जाम्पल हैं।
इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, रिसेशन सब मैक्रो के एग्जाम्पल है। यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट की बात हो रही है, मैक्रो का एग्जाम्पल है। ये एक कंपनी कैसे फेल हो गई, अकेली इंडिविजुअल यूनिट के बारे में बात हो रही है, ये माइक्रो का एग्जाम्पल है। और यहाँ हम बात करें तो बी ऑप्शन ठीक रहेगा क्योंकि बी माइक्रो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है, मैक्रो से रिलेटेड नहीं है, तो बी के साथ ही जाएंगे इस ऑप्शन में हम। फिर से पेन का कलर चेंज करेंगे और आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि अगला हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, और क्वेश्चन नंबर 11 में कुछ बातचीत चल रही है राम, कृष्ण, विनोद और मधु की। तो चार बंदे बात कर रहे हैं, उन बात के हिसाब से आपको आंसर देना है। तो चारों की बातों का एक बार आइडिया लगा लो। राम जी क्या कह रहे हैं? राम जी कह रहे हैं my corn harvest this year is poor. Corn क्या होता है? कॉर्न मतलब भुट्टा, मेज, स्वीट कॉर्न होते हैं ना, मेज, मेज भुट्टा होता है। और अगर उसको कॉर्न बोलो तो ठीक है, मक्का। स्वीट कॉर्न बोलो तो बहुत महंगी हो जाती है, वो गिलास के अंदर आजकल मिल रही है रेस्टोरेंट वगैरह के अंदर भुट्टे ही मिल रहे हैं। जो दस रुपए की चीज़ मार्केट में होती है वहाँ पचास रुपए की मिलती है, छोटी सी मिलती है, बस छील के छल्ली वल्ली भी बोल देते हैं, ठीक है। कह रहा है कि मेरी कॉर्न हार्वेस्ट पुअर हुई है इस बार, मज़ा नहीं आया प्रोडक्शन में, ठीक है। कृष्ण जी बोल रहे हैं don't worry, price increase will compensate for the fall in quantity supplied. Ram बोल रहा है यार मेरा प्रोडक्शन खराब हो गया। कृष्ण जी बोल रहे हैं कोई बात नहीं, प्रोडक्शन खराब हो गया, इस बार रेट बढ़ा देंगे तो जितना तुझे नुकसान हुआ है तो रेट बढ़ने से वो प्रॉफिट हो जाएगा, तेरा माल बिक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। विनोद जी आए हैं, कह रहे हैं climate affect crop yield, some years are bad others are good. कह रहा है मौसम की वजह से बर्बादी हुई है, कुछ साल बेकार है और कुछ साल अच्छे भी रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं। फिर मधु जी बोल रही हैं the government ought to guarantee that our income will not fall. ठीक है, गवर्नमेंट को ये गारंटी देनी चाहिए कि हमारी इनकम कम नहीं होगी। तो ये फार्मर्स ही हैं सारे के सारे, आपस में बात कर रहे हैं। तो लास्ट में ये कौन है, मधु। मधु जी ने बोला कि सरकार को गारंटी देनी चाहिए कि फार्मर्स यानी किसानों की इनकम कम नहीं होगी, तो देनी चाहिए गारंटी। क्वेश्चन क्या है, अभी तो क्वेश्चन नहीं लिखा, चारों की बातचीत खत्म हो गई। इसके बाद एक लाइन लिखी है, in this conversation the normative statement is made by. अच्छा, इस कॉन्वर्सेशन में नॉर्मेटिव स्टेटमेंट किसने बोली है? यार नॉर्मेटिव का मतलब शुड बी और ऑट टू बी, टेक्निक लगानी है कि कहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। तो यहाँ पर देखो, मुझे अगर दिखाई दे रहा था तो मैं बताता हूँ, ऑट टू यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, ये नॉर्मेटिव है मधु ने। तो चारों में से देखो, राम, कृष्ण, विनोद, मधु। मधु चौथे नंबर पे है, चौथे नंबर पे है, तो डी, डी इसका ठीक है, मधु ही कह रही है, ठीक है। ऑट।
टू लिखा मिलता या मिल, लिखा मिलता शुड बी। अच्छा, आपसे एक बात मैं ज़रूर डिस्कस करना चाहूँगा कि आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझने ज़रूरी हैं, आ, उनको रट्टा मारना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन तो एमसीक्यू की फॉर्म में आने हैं। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एमसीक्यू करने ज़रूरी हैं, कॉन्सेप्ट देखने हैं, प्रैक्टिस करने हैं, डेफिनेशन कॉपी में लिखनी भी है। आ, ये नोट्स तो आपको PW के ऐप पे अवेलेबल हो जाएंगे, हो सके तो उन चीज़ों को रिटर्न प्रैक्टिस ज़रूर करना, आपके काम आएंगी, ठीक है ना। तो दोस्तों आगे आते हैं अब बारहवें नंबर के क्वेश्चन पे। बारहवां क्वेश्चन आपके सामने पेश किया जाता है। पेन का कलर उसी रूटीन में रखूंगा ताकि एक सेट रहे हमारा पैटर्न। लिखा है consider the following and decide which if any economy is without scarcity. चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों को कंसिडर करो और बताओ कि चारों में से कोई इकोनॉमी बिना स्केरसिटी के है तो बताओ, अगर कोई है तो, इफ एनी इसलिए लिखा है, चारों में से कोई इकोनॉमी बिना स्केरसिटी के है या नहीं है। चार ऑप्शन है। पहला option, the pre independent Indian economy where most people were farmers. आज़ादी से पहले भारत जहां पर ज़्यादातर लोग किसान थे, यहां पर स्केरसिटी थी या नहीं थी? भाई यहां पर स्केरसिटी थी, तो विदाउट स्केरसिटी ये चीज़ तो नहीं है, स्केरसिटी तो हमेशा ही थी यार। फिर a mythical economy where everybody is billionaire. Mythical मतलब हाइपोथेटिकल, इमेजिनेशन, अपनी मर्जी से कोई इकोनॉमी मान लो जहां पर हर कोई बंदा करोड़पति है, अरबपति है, बिलियनियर है, ठीक है, वहां पर भी स्केरसिटी होती है, पैसा ही तो ज्यादा है, रिसोर्स कहां से ज्यादा लाओगे अनलिमिटेड, ठीक है। Any economy where income is distributed equally among its people, यानी ऐसा कोई भी देश जहां पर हर एक बंदे की इनकम बराबर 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 है, यानी सब बंदे अंबानी है या सब बंदे टाटा है, यानी सब बंदों पे बराबर के पैसे हैं, वहां पर स्केरसिटी नहीं होगी। भाई पैसे तो बराबर है, रिसोर्स तो देश के अंदर लिमिटेड ही है। ऐसी कोई भी इकोनॉमी नहीं है जहां पर स्केरसिटी ना हो। तो तीनों ऑप्शन ही गलत है, आज़ादी से पहले का भारत या अपनी मर्जी के मानी हुई कोई भी इकोनॉमी, या फिर इसकी बात कर लो थर्ड ऑप्शन की, तो इन चारों में से कोई भी ऐसी इकोनॉमी नहीं है जहां पर स्केरसिटी ना हो। स्केरसिटी भैया हर जगह होती है, जैसे बोलते हैं ना हर जगह साइंस है, तो इकोनॉमिक्स की स्केरसिटी हर जगह है। ये तो विधि का विधान है कि स्केरसिटी को फेस करना ही पड़ता है हर हाल में, हर भाव में, समझे। तो आएंगे अब अपने क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे दोस्तों। हाँ, तो पेन का कलर वापस से वही कर दूं ना। लिखा है which of the following is not a subject matter of micro economics. Subject matter of micro economics की जब बात होती है तो आपको बताना होता है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स का एग्जाम्पल। तो नीचे लिखे हुए ऑप्शन में से कौन सा माइक्रो इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट मैटर नहीं है ये पूछा है, तो आपको बताना है कि चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन माइक्रो इकोनॉमिक्स का एग्जाम्पल नहीं है। दैट्स इट. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, पहले लिखा है the price of mangoes, mango का प्राइस किसी भी चीज का प्राइस हो, माइक्रो का एग्जांपल है। प्राइस लिखा है ना, प्राइस लेवल थोड़ी लिखा है, ठीक है। प्राइस लेवल होता तो मैक्रो होता। The cost of producing a fire truck for the fire department of Delhi India. अच्छा, एक फायर ट्रक बनाने में कितना पैसा लगता है, तो कॉस्ट का टॉपिक माइक्रो Economics में ही होता है। कॉस्ट हो गया, प्रोडक्शन हो गया, रेवेन्यू हो गया, ये सब माइक्रो Economics के टॉपिक है, ठीक है। तो ये भी माइक्रो का एग्जाम्पल है। अगला था quantity of mangoes produced for the mangoes market. एक मार्केट की बात हो रही है और प्रोडक्शन की बात हो रही है, तो माइक्रो का एग्जाम्पल है। ये तीनों के तीनों तो माइक्रो का एग्जाम्पल है, तो चौथा ही नहीं होगा। देखते हैं फिर क्या लिखा है, the national economy's annual rate of growth. भाई इकोनॉमी का एनुअल रेट ऑफ ग्रोथ मतलब जीडीपी ग्रोथ की बात हो रही है, ये मैक्रो का एग्जाम्पल है। तो ऑप्शन डी यहां पर ठीक होना चाहिए। देखो तुम्हें किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तुम्हें पहले बता चुका हूं। जैसे ही तुम्हारे सामने क्वेश्चन पेश किया जाता है, आपको एक बारी क्वेश्चन जब मैं पढ़वा दूं उसके बाद वीडियो को पॉज करना है, फिर दोबारा याद दिला दूं। वीडियो को पॉज करते ही जो ऑप्शन तुम्हारे दिमाग में सही लग रहा है उसको कमेंट सेक्शन में बता दो, और फिर जब मैं तो सही बता ही रहा हूँ कि ऑप्शन क्या है, मतलब आंसर क्या है, तो कमेंट सेक्शन में लिखते ही आपको फिर पता लग जाएगा कि आंसर सही क्या है। तो आंसर सही क्या है ये पता लगने से आपको एक जजमेंट हो जाती है कि तुम सोचते क्या हो और रियलिटी क्या है, मतलब आंसर ठीक होना क्या चाहिए। तो ये एक प्रैक्टिस का हिस्सा है, मेंटल एक्सरसाइज है ये। तो दोस्तों तेरह क्वेश्चन हम कर चुके हैं, अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन की बारी है। तो तेरह क्वेश्चन उम्मीद करता हूं कि आपने अच्छे तरीके से कर लिए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जी। लिखा है the branch of economic theory that deals with the problem of allocation of resources is. Economic theory की दो ब्रांच हैं, एक माइक्रो और एक मैक्रो मेनली। तो यहाँ चीज शॉर्ट आ जाती है आधी, ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ऑप्शन होंगे चार तुम्हारे पास, तो माइक्रो और मैक्रो में से सोचना है कि कौन सी ब्रांच है जो प्रॉब्लम ऑफ एलोकेशन की बात करती है। देखो ऑप्शन यहाँ पर चार है, एक लिखा है माइक्रो इकोनॉमिक थियरी, एक लिखा है मैक्रो इकोनॉमिक थियरी, फिर इकोनोमेट्रिक्स। ये वर्ड तुम्हें जाना पहचाना लग रहा होगा, यहाँ मैथ्स और स्टैट्स का यूज करती है Economics. अच्छा, जब मैंने Economics ऑनर्स जब मैं कर रहा था तो Economics ऑनर्स थर्ड ईयर में इकोनोमेट्रिक्स का मैंने सब्जेक्ट पढ़ा था। फिर मैंने मास्टर्स और ऑफ Economics की तो उसमें भी इकोनोमेट्रिक्स का सब्जेक्ट था, ठीक है ना, वो सेकेंड ईयर में था, मतलब आगे एक्सटेंशन था। तो और नन ऑफ द अबव, चारों में से कोई नहीं। अब इसकी बात करें तो आपको एक बात बताता हूं, problem of allocation of resource का दूसरा नाम दोस्तों सेंट्रल प्रॉब्लम है। तो सेंट्रल प्रॉब्लम आप माइक्रो में पढ़ते हो या मैक्रो में पढ़ते हो? अगर आप माइक्रो Economics की बात कर दो इलेवन ट्वेल्थ की ही, तो यूनिट वन में ही आपने माइक्रो Economics में पीपीसी वाली जब यूनिट पढ़ी थी वहीं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के साथ सेंट्रल प्रॉब्लम पढ़ ली थी। तो ये माइक्रो Economics का एग्जाम्पल है, तो ऑप्शन ए के साथ यहाँ जाएंगे। ए ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है। फिर से अपना पेन का कलर चेंज करेंगे, मतलब सिंपल शॉर्ट तरीके से हो गया ये। अब आएंगे अपने पंद्रहवें नंबर के क्वेश्चन पे। तो पंद्रहवां नंबर का क्वेश्चन हमारे सामने भाई ये रहा, बोलता है which of the following is not the subject matter of business economics. ओ बेटे, business economics का कौन सा एग्जाम्पल नहीं है? आपको ऑप्शन मैं पढ़वा रहा हूं पहले। अच्छा, business economics क्या होती है पहले दोबारा रिवाइज कर लो। Economics की बहुत सारी मतलब वैरायटी है, Economics में बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं। एक Economics अप्लाइड Economics होती है, तो अप्लाइड Economics का एक हिस्सा है business economics. Business economics का मतलब है कि Economics को कैसे प्रैक्टिकली बिजनेस में अप्लाई किया जाए, इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी बिजनेस के इश्यूज में अप्लाई किया जाता है। तो दोस्तों अब यहां लिखा है नॉट, मतलब कौन एग्जाम्पल नहीं है business economics का। पहला, should our firm be in this business, should our firm be in this business, ठीक है, should our firm, एक क्वेश्चन है कि हमें इस आ, हमारी फर्म इस बिजनेस में होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। किस बिजनेस में? किसी भी बिजनेस में जिसकी बात हो रही है। मान लो इस पेन को बनाने के बिजनेस की बात हो रही है, तो अगर मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि हमारी फर्म को इस बिजनेस में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये क्वेश्चन पूछा है, तो क्या ये business economics का हिस्सा है या नहीं है, आपको बताना है। आपको बताया तो ऑब्वियसली क्वेश्चन पूछ लिया तो ये business economics का हिस्सा ही है, ठीक है ना। Next question, how much should be produced and at price should be kept, यानी कितना प्रोडक्शन करना चाहिए और कितना प्राइस रखना चाहिए उस चीज का जिसका हम प्रोडक्शन कर रहे हैं। ये सेंट्रल प्रॉब्लम लग रही है, ये भी Economics का हिस्सा है, तो मतलब business economics भी इसमें आ रही है, ठीक है। थर्ड पे, how will the product be placed in market, हमें अपने प्रोडक्ट को मार्केट तक कैसे पहुंचाना है, ट्रांसपोर्टेशन, वेयर हाउसिंग, अलग अलग तरीके तौर तरीके इस्तेमाल करने हैं, तो कैसे पहुंचाना है, चैनल्स कौन सा चैनल यूज करना है मार्केटिंग का, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करना है, बिजनेस से रिलेटेड बात हो रही है, business economics का हिस्सा है भाई ये। अच्छा मैंने तो बता दिया तीनों ही है, कौन सा नहीं है, मतलब चौथा नहीं है, देख लेते हैं क्या है। How should we decrease unemployment in the economy, अरे अच्छा business economics का मतलब हार्ट मेन माइक्रो Economics है, ये तीनों माइक्रो मुद्दे हैं, ये मैक्रो का मुद्दा आ गया। अब मैक्रो का मुद्दा business economics में इतना इन्वॉल्व नहीं हो रहा होता, तो ये डी वाला ऑप्शन है जो business economics का एग्जाम्पल नहीं है, तो डी के साथ जाएंगे यहां पर, ठीक है ना। माइक्रो Economics के कॉन्सेप्ट ही business economics में यूज होते हैं, उसको ध्यान रखना बस, ठीक है जी। पेन का कलर चेंज करेंगे और आप इसको पोज करके ढंग से देख सकते हो, इसलिए मैं स्क्रीन के सामने से हर क्वेश्चन के बाद हट रहा हूं। अगला लिख दिया जी, which of the following is a normative economic statement. ओ हो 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 हो, तो मैं एक ट्रिक बता दिया है नॉर्मेटिव और पॉजिटिव में क्या करना है। नॉर्मेटिव जब भी आए तो आपने देखना है कि शुड बी या ऑट टू बी कहाँ लिखा है।
ठीक है। और जब फंस जाओ तो फिर उसके अलावा भी जब हमें करना ही पड़ेगा फिर तो, ठीक है। और जब पॉजिटिव आए तो देखना है व्हाट इज यानी करंट सिचुएशन से रिलेटेड कहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। मैं चाहूँगा कि आपको चार ऑप्शन पढ़ के सुना दूँ बस एक बारी, फिर स्क्रीन के सामने से हट जाऊँगा, फिर आपको कमेंट सेक्शन में बताना ही पड़ेगा आंसर। तो unemployment rate decrease with industrialisation, जैसे जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ता है तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम हो जाती है, ये बात एक फैक्ट है, हो जाती है। इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ेगा तो कंपनी ज़्यादा खुलेंगी, तो लोगों को नौकरियाँ ज़्यादा लगेंगी, तो बेरोजगारी कम हो जाएगी। Economics is social science that study human behaviour, ये डेफिनेशन भी है Economics की, ठीक है, ये भी सही डेफिनेशन है। तीसरा, the minimum wage should be raised to rupees two hundred per day. Minimum wage क्या होती है? एक बंदे को कम से कम कितने पैसे मिलने चाहिए, तो कम से कम दो सौ रुपये मिलने चाहिए पर डे के हिसाब से, तो इट शुड बी इंक्रीज्ड। ये प्रपोजल है, देख रहे हो शुड बी यूज हुआ है, तो कुछ तो आइडिया हो रहा होगा। अब भी कर दो कमेंट में आंसर, क्या सोच रहे हो फिर। अच्छा, ऐसे कमेंट में करना ऑप्शन, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और फिर इसका ऑप्शन, ठीक है। तो India spend a huge amount of money on national defence, India राष्ट्रीय सुरक्षा रक्षा पे बहुत सारा पैसा, ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी खर्च करता है। तो चारों में से जो भी ऑप्शन आपको ठीक लग रहा है एक बार एनालाइज करना है। मैं कह रहा हूं कि वीडियो को बीच में पॉज कर सकते हो आप, यार ये तरीके हैं पढ़ने के कि हाँ भाई वीडियो को बीच में पॉज कर दिया और एक बार ढंग से ऑप्शन देख लिया। क्या पता ऐसा भी तो हो सकता है कि मैं कितनी देर में आपको ये टॉपिक करा रहा हूँ और आप उससे जल्दी भी समझ सकते हो और उससे लेट भी समझ सकते हो, सबकी कैपेसिटी अलग होती है। और ये मैंने स्क्रीन के सामने से हट के पानी पिया भाई, कोई दिक्कत नहीं, पानी तो वैसे ही पी सकता था, इतनी देर बोलते बोलते तुम्हें भी तो पता थोड़ी सी हो जाती है थकान। चलो जी, यहाँ पर ट्रिक बताई थी, जहां पर भी शुड बी यूज हो रहा हो वो नॉर्मेटिव है, तो खटाक से सी आंसर हो जाएगा, इसमें कुछ दो राय है ही नहीं, सी के साथ जाएंगे इसमें। और पेन का कलर वापस चेंज कर दूं, अपन आ जाएंगे अपने क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। तो सत्रहवां क्वेश्चन आपके सामने ये पेश किया जा रहा है। तो क्वेश्चन लिखा है, which of the following would be considered a topic of study in macro economics. चार ऑप्शन है, चारों में से मैक्रो का एग्जाम्पल कौन सा है? कितने टुच्चे क्वेश्चन आएंगे क्या? हाँ भाई हाँ, इसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं चैप्टर वन से, तो आसान ही है उसकी, बस इसकी सिर्फ प्रैक्टिस ज़रूरी है। हाँ फिर चैप्टर टू आएगा, उसमें थोड़े लेवल बढ़ता जाएगा, और उन टॉपिक्स की तैयारी ज़्यादा अच्छे से करनी है जो तुमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े ही नहीं थे, है ना। तो बिजनेस साइकिल के टॉपिक्स हैं, BCK एक बहुत बड़ी लेंथी चीज़ है अपने आप में, ठीक है। तो जी मैक्रो का एग्जांपल कौन नहीं है बताना है। ऑप्शन ए लिखा है the effect of increase in wage on profitability of cotton industry. Cotton industry की प्रॉफिटेबिलिटी पर क्या फर्क पड़ेगा अगर एम्प्लॉइज की सैलरी यानी वेजेस बढ़ा दी गई तो?
ये प्रॉब्लम इस लाइन के मीनिंग निकालने मत लग जाना यहाँ पर। यहाँ सिर्फ ये देखो किसी एक इंडस्ट्री की बात हो रही है, किसी भी एक इंडस्ट्री की बात हो रही है तो ये माइक्रो इकोनॉमिक्स की बात हो रही है, ये मैक्रो का एग्जाम्पल नहीं है। हम्म, अगला, the effect of steel price when more steel is imported. अगर हम विदेशों से ज्यादा स्टील मंगाएंगे, इंपोर्ट कराएंगे, तो हमारे देश में स्टील के प्राइस पर क्या फर्क पड़ेगा? स्टील स्टील स्टील, सिर्फ स्टील की बात हो रही है, हर एक चीज की बात नहीं हो रही ना। मैक्रो इकोनॉमिक्स में we talk about all goods and services in the economy, we talk about price level in the economy, we talk about GDP, national income, government budget, किसी की बात नहीं हो रही। तो still it is a micro economics example. बच्चे सी और डी, इन दोनों में से एक सही आंसर है, तो अब इन दोनों में से कौन सा पहले पढ़े? डी पढ़ता हूं। डी लिखा है the effect of an increase in the price of coffee on the quantity of tea consumed. अगर भाई ये तो अच्छा एग्जाम्पल हो गया, रिलेटेड गुड्स का एग्जाम्पल है, कॉफ़ी और चाय, स्लाइस और माजा, पेप्सी और कोक, है ना, माइक्रो में पढ़ते हैं। ऑब्वियसली डी सही आंसर होगा, लेकिन डी सही आंसर कैसे है एक बार ही पढ़ लेते हैं, जब तीन गलत हो गए तो। The effect of increasing inflation rate, ओहो महंगाई की बात हुई है, on living standards of people in India. तो यहाँ बात इन्फ्लेशन महंगाई की हो गई, तो सी ठीक है हमारा ऑप्शन, यहाँ पर सी के साथ जाएंगे। और अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने पेश किया जाएगा, क्वेश्चन नंबर 18। 18 क्वेश्चन नंबर पेश किया जाता है, लिखा है the difference between positive and normative economics is. अच्छा, पॉजिटिव इकोनॉमिक्स फैक्ट वाली सिचुएशन बता रही है अभी क्या है, what is. Normative economics भविष्य के बारे में बता रही है, what should be, what ought to be. इन दोनों में एक मेजर डिफरेंस कौन सा है? चार ऑप्शन है, पढ़ लेते हैं, बताएंगे कौन सा मेजर डिफरेंस है। तो पहले लिखा है positive economics explain the performance of the economy while normative economics finds out the reasons for the poor performance. हैं, पॉजिटिव बता रही है इकोनॉमी कैसी है, नॉर्मेटिव बता रही है इकोनॉमी ऐसी क्यों है। ऐसा तो कोई पढ़ा ही नहीं, ये ऑप्शन तो प्रॉपर गलत लग रहा है, इसको गलत कर देते हैं। अब नहीं बता रहा कौन सा गलत है कौन सा सही है, तीन ऑप्शन पढ़ के बता दूंगा, फिर तुम्हें बताना होगा। हम्म, positive economics describe the fact of the economy while normative economy involve evaluating whether some of these are good और bad for the welfare for the of the people. Positive बता रही है फैक्ट क्या है, नॉर्मेटिव बता रही है इसका इंपैक्ट क्या होगा लोगों पे, ठीक है, सॉल्यूशन की बात नहीं कर रही। अगला, normative economics describe the fact of the people while positive involve evaluating whether ये सही है या गलत है। यानी नॉर्मेटिव बता रही है कि फैक्ट क्या है और पॉजिटिव बता रहा है कि इसका फर्क क्या पड़ेगा लोगों पे, इवेल्युएट कर रहा है इस चीज को, ठीक है।
The positive economics prescribe while normative economics describe. Normative describe करती है और पॉजिटिव प्रिस्क्राइब करती है। अच्छा, प्रिस्क्राइब डॉक्टर करता है ना, प्रिस्क्रिप्शन, दवाई लिखता है तो बोलते हैं डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन है ये। तो ऐसी अब बातें सुन लो जरा, यहाँ पर इवेल्युएट करते हो ऑप्शन को, ऑप्शन की तलाश। यार जो प्रिस्क्रिप्शन होता है ना, ये काम होता है नॉर्मेटिव Economics का कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। We should obey our elders, we should obey traffic rules, ठीक है। ओबे, ओबे का मतलब क्या होता है? मानने चाहिए, इज्जत करनी चाहिए, है ना। We should respect our elders, ऐसे बोल सकते हैं। तो नॉर्मेटिव Economics प्रिस्क्रिप्शन देती है और डिस्क्रिप्शन यानी अभी है क्या, डिस्क्रिप्टिव Economics बोलते हैं पॉजिटिव Economics को। हाँ, पॉजिटिव Economics को तुम डिस्क्रिप्टिव Economics भी बोल सकते हो भाई, ये ध्यान रखना, ठीक है। और <clears throat> इसको तुम प्रेस्क्रिप्टिव Economics भी बोल सकते हो, तो एक नया वर्ड यहाँ से आया है। हाँ, तो नॉर्मेटिव Economics डिस्क्राइब करती है या पॉजिटिव Economics डिस्क्राइब करती है, ये बात ध्यान रख लेना। तो पॉजिटिव Economics डिस्क्रिप्टिव होती है, तो ये डिस्क्राइब कर रही है किसको, फैक्ट को। तो पॉजिटिव Economics फैक्ट को यहां डिस्क्राइब कर रही है, बी का उल्टा करके ऑप्शन सी में दिया हुआ है, तो सी गलत है, हम बी के साथ जाएंगे, हमारा बी ठीक है। पूरी पूरी बात लिखी हुई है कि फैक्ट बताया है पॉजिटिव Economics ने, इसका इंपैक्ट क्या होगा इकोनॉमी के ऊपर, इस बात को इवेल्युएट किया है नॉर्मेटिव Economics ने, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ से पता भी लग रहा है कि यार क्वेश्चन एक तो माइक्रो मैक्रो वाला, एक पॉजिटिव नॉर्मेटिव वाला, एक टाइप्स ऑफ इकोनॉमी वाला, ऐसे क्वेश्चन आने के चांस हैं। हाँ बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आने के चांस हैं। नौ से बारह क्वेश्चन आएंगे यहाँ से, यानी दस के आसपास नंबर आप बहुत आसानी से सिक्योर कर सकते हो। ईजी चीज़ है, बस मुश्किल कुछ भी नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने पेश किया जाता है। पेन का कलर वही कर लेंगे वापस। हाँ, लिखा है which of the following is not within the scope of business economics. Business economics के स्कोप में निम्नलिखित में से क्या नहीं आता? तो यार business economics के स्कोप में कैपिटल बजटिंग नहीं आती, रिस्क एनालिसिस नहीं आता, बिजनेस साइकिल नहीं आती, या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं आते। इन चारों में से क्या नहीं आता? अब तुम पूछोगे सर business economics के स्कोप में हमने करना क्या है? भैया business economics के स्कोप में आप माइक्रो और मैक्रो की वो चीजें जो यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे थे उनसे रिलेटेड बात करनी है। और business economics में तो माइक्रो का इस्तेमाल है, माइक्रो के इस्तेमाल में जो जो एग्जाम्पल आपको बताए थे शुरू में वहां तक लेकर जाऊं क्या आपको? चलो वहां तक लेकर जाता हूं। देखो किसकी बात कर रहे हैं, ये क्वेश्चन अगर आपको मुश्किल सा लग रहा होगा ना तो मैं बात यहाँ कर रहा हूँ, आपको अभी पता लग जाएगा। देखो यहाँ पर business economics किन चीज़ों का यूज करता है माइक्रो Economics में? तो डिमांड का, फोरकास्टिंग का, cost analysis, production analysis, pricing policy, inventory management, capital investment, ऐसी चीजें यूज कर रहा है, ठीक है ना। और मैक्रो Economics में थे business cycle, national income, employment, ऐसी चीजें थी। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन है यहाँ पर। तो आ जाऊँ वापस अपने ऑप्शन पे।
ये राजी हमारा 19वें नंबर का क्वेश्चन। तो इन चारों में से किसको इस्तेमाल नहीं करता, not within the scope of business economics. चारों में से बताओ जल्दी से, फास्ट सुपर फास्ट तरीके से मैं बताता हूं आपको। भाई बिजनेस साइकिल आ रही है यूज में, बिल्कुल आ रही है, इस नाम का तो चैप्टर भी है जो तुम्हें पढ़ना है। रिस्क एनालिसिस भी करते हैं, कैपिटल बजटिंग भी करते हैं। कैपिटल बजटिंग का मतलब इन्वेस्टमेंट होता है, इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीजन, वो भी long term investment related decision capital budgeting होती है। यहाँ पर देखते हैं तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं आते इसके अंदर, तो यार डी business economics का दायरे में नहीं आ रहा है, इसके स्कोप में नहीं आ रहा है, तो इसलिए तो जब नहीं आ रहा है तभी तो अकाउंट्स एक अलग सब्जेक्ट बनाया गया है। अगर इसके दायरे में ही होता तो फिर अकाउंट्स एक अलग सब्जेक्ट कैसे होता, नहीं। तो यार 19 क्वेश्चन कर लिया दोस्तों, पेन का कलर वापस उस फॉर्मेट में लाऊंगा ताकि हम एक प्रोफेशनल तरीके से चल रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने पेश किया जाता है और क्वेश्चन लिखा है which of the following statement is incorrect. अब तो चारों के चारों स्टेटमेंट पढ़नी पड़ेगी और ये बताना है कौन सी गलत है। मतलब चार में से तीन स्टेटमेंट सही हैं, वो तीनों स्टेटमेंट सही हैं, वो पढ़ के हमें थोड़ा ज्ञान भी तो हो सकता है, वो ज्ञान लेंगे फिर गलत कौन सी है वो देखते हैं। तो लिखा है business economics is normative in nature. Business economics normative होती है नेचर में, क्या ये बात सही है या गलत है? तो यहां से ज्ञान ले लो, business economics की जो स्टेटमेंट होती है वो सच में नॉर्मेटिव इन नेचर होती है, तो ये बात ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर प्रेजेंट सिचुएशन की नहीं कि क्या होना चाहिए, प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना चाहिए, उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। अगला, business economics has a close connection with statistics. हाँ, मल्टी डिसिप्लिनरी है business economics, तो स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिकल टूल्स यहाँ पर यूज होते ही हैं फोरकास्टिंग के लिए, ठीक है। हम कैपिटल बजटिंग, प्रोडक्शन कॉस्ट में स्टैटिस्टिक्स यूज करते हैं। स्टैटिस्टिक्स का मतलब होता है नंबर्स, ये सोच लो, बस डेटा का इस्तेमाल करते हैं। फिर business economics need not worry about macro variables. इसका मतलब ये है कि business economics का पूरा पूरा लेन देन माइक्रो वेरिएबल से है, तो मैक्रो वेरिएबल्स को बिजनेस को इग्नोर कर देना चाहिए। यानी देश के अंदर महंगाई है, मैक्रो वेरिएबल है, बिजनेस क्या उसको इग्नोर कर दे? नहीं। इसका मतलब ये नहीं है कि मैक्रो को यूज नहीं कर रहा तो मैक्रो को इग्नोर ही कर दे, बिल्कुल नहीं। गवर्नमेंट क्या टैक्स लगा रही है, क्या पॉलिसी बना रही है, बिजनेस को इग्नोर करना चाहिए? नहीं, ये लाइन गलत नजर आ रही है। अगला, business economics is also called managerial economics. इस वर्ड पे फोकस कर लो भाई, यहां से क्रैक हो रही है एक चीज। business economics का दूसरा नाम क्या है? तो भाई business economics का दूसरा नाम मैनेजेरियल economics है। बहुत टॉप की बात यहां पता लगती है, ठीक है। तो ये वाली स्टेटमेंट गलत थी और आंसर में हमें इसको टिक करना है क्योंकि यही पूछा है कि गलत कौन है। तो यहां पर ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो उन्नीस बीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं दोस्तों।
हाँ तो क्वेश्चन नंबर 21 तुम्हारे सामने पेश किया जाएगा। और दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 में बोला है economic goods are considered scarce resources because, economic goods को स्केर्स रिसोर्सेज क्यों बोला जाता है, उसका कारण बता दो। इन चारों में से क्या है, आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है जी, तो पहले बात कर लेते हैं। लिखा है can not be increased in quantity, can not be increased in quantity मतलब उसकी क्वांटिटी इंक्रीज नहीं की जा सकती इकोनॉमिक गुड्स की। ये ऑप्शन दोबारा क्वेश्चन को जज भी कर लेंगे जरा। इकोनॉमिक गुड्स को स्केर्स रिसोर्सेज किस लिए बोला जाता है, क्योंकि उसका क्या प्रोडक्शन ज्यादा नहीं हो सकता? नहीं, प्रोडक्शन ज्यादा हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है, मतलब इंक्रीज इन क्वांटिटी। तो ए ऑप्शन तो यहां पर गलत कर दो, ठीक है, मतलब इसकी बात नहीं हो रही है। फिर लिखा है, अच्छा ये तो मैंने बता दिया, अब तीनों को तुम्हें इवेल्युएट करना है, अब इतनी जल्दी जल्दी मैं करेक्शन नहीं करूंगा आपके लिए। फिर लिखा है do not exist in adequate quantity to satisfy the requirement of the society, मतलब जितनी सोसाइटी को जरूरत है उतनी क्वांटिटी में ये अवेलेबल नहीं होती। ये लाइन लिखी है, आपको बताना सही है गलत है अभी तो। फिर are of primary importance in satisfying social requirement, primary का मतलब मेन, मतलब इकोनॉमिक गुड्स की मेन इंपॉर्टेंस है सोशल रिक्वायरमेंट्स के लिए। इकोनॉमिक गुड्स क्या होती है ये मत सोचना, इकोनॉमिक गुड्स वही चीज जो पैसों में आ रही है, हम इकोनॉमिक गुड्स की बात कर रहे हैं यहाँ पर। इकोनॉमिक का मतलब होता है ना मनी रिलेटेड, फ्री की चीजों की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। फिर are limited to man made goods, जो इंसान अपने हाथ से गुड्स बनाता है आ, उससे कम अवेलेबल है इकोनॉमिक गुड्स। तो ये तो बिना हाथ पैर की चीज़ है, ये भी हाथ से ही बना रहा है, ठीक है, तो ये तो बिना मतलब गलत ऑप्शन हो गया। दोनों में से बताना क्या चीज़ है। तो यार स्केरसिटी की डेफिनेशन पूछ रहा है मेनली इकोनॉमिक गुड्स के बारे में जब बात करते हैं तो सोसाइटी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और ये इतनी क्वांटिटी में एग्जिस्ट नहीं करती है। कोई भी गुड हो बेसिकली उसकी बात कर रहे हैं, कोई भी रिसोर्स, मतलब रिसोर्सेज आर लिमिटेड, ये लाइन कहना चाह रहा है। बी ऑप्शन ठीक है, यहां से बी के साथ जाएंगे, बी लिख दिया, बी ठीक है, ठीक है जी, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने पेश किया जाता है और लिखा है in a free market economy, free market economy मतलब कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी का थोड़ा बहुत आपको एग्जांपल देने की कोशिश करूं तो अमेरिका और जापान जैसी इकोनॉमी के बारे में बात कर रहे हैं। यहां पर सारे के सारे इकोनॉमिक डिसीजंस मार्केट खुद लेती है। यहां पर इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व प्राइस डिमांड और सप्लाई के हेल्प से किया जाता है। डिमांड और सप्लाई की हेल्प से इकोनॉमिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो तरीका होता है उस तरीके को प्राइस मैकेनिज्म बोलते हैं। बहुत सारी बात कर ली, चलो ठीक है, कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं। फ्री मार्केट इकोनॉमी में the allocation of resources is determined by, अच्छा फ्री मार्केट इकोनॉमी में रिसोर्स कैसे एलोकेट करने हैं ये कौन डिटरमाइन करता है? इसका मतलब रिसोर्स कैसे एलोकेट करने हैं मतलब प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, सेंट्रल प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व करनी है, ये कौन डिसाइड करता है? अच्छा, प्रॉब्लम्स कौन सी? इकोनॉमिक प्रॉब्लम बोल दो, सेंट्रल प्रॉब्लम बोल दो, चॉइस की प्रॉब्लम बोल दो। ये लाइन पूछी है इसने, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के अंदर सेंट्रल प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है, कौन सॉल्व करता है। दोनों बातें एक ही हैं यहाँ पर, इससे रिलेटेड बात करनी है। तो voting done by consumer, consumer vote करते हैं, जैसे नेता को चुनने के लिए वोट होते हैं ना, तो वैसे ही वोट करते हैं तब प्रॉब्लम सॉल्व होती है। या सेंट्रली प्लान्ड अथॉरिटी बनाई जाती है, यानी कोई अथॉरिटी या कोई ग्रुप बनाया जाएगा नेताओं का, वो प्लानिंग करेंगे तब प्रॉब्लम सॉल्व होगी। या कंज्यूमर के प्रेफरेंस के हिसाब से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ऑप्शन बड़े तीखे हैं। या फिर the level of profit of the firm, firm के प्रॉफिट का लेवल देखा जाएगा। भाई ऑप्शन बड़े तीखे हैं, एनालाइज करते हैं। चलो यहाँ पर देखो भाई, वोटिंग का सिस्टम तो है ही नहीं प्रॉब्लम सॉल्यूशन में। सेंट्रली प्लान्ड अथॉरिटी, ये सोशलिस्टिक इकोनॉमी जो होती है, प्लान्ड इकोनॉमी, उसके अंदर प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका है। और कंज्यूमर प्रेफरेंस को बेसिकली डिमांड से कनेक्ट कर सकते हो। डिमांड, कंज्यूमर प्रेफर क्या कर रहा है, डिमांड एक फोर्स है, तो ये वाला हमारे पास सही ऑप्शन जाएगा, सी के साथ रहेंगे, सी ठीक है हमारा ऑप्शन। तो कुल मिला के 22 क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं दोस्तों। अब बारी है क्वेश्चन नंबर 23 की, और क्वेश्चन नंबर 23 बोल रहा है अ कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। अच्छा, अ कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी मतलब फिर से फ्री मार्केट इकोनॉमी की बात हो गई है। Uses dash as the principal means of allocating resources. Resource को एलोकेट करने का प्रिंसिपल मीन मतलब, प्रिंसिपल का मतलब हो गया पर स्कूल का प्रिंसिपल नहीं, मेन तरीका, मेन मेन बोल लो, ठीक है। रिसोर्स को एलोकेट करना मतलब चॉइस की प्रॉब्लम को सॉल्व करना, मतलब सेंट्रल प्रॉब्लम को सॉल्व करना। तो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में सेंट्रल प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मेन तरीके के बारे में बात हो रही है कि कौन सी चीज बहुत ज्यादा मेन है, ठीक है, यहां पर बात हो रही है। चलो जी ऑप्शन पढ़ लेते हैं। डिमांड मेन है, सप्लाई मेन है, एफिशिएंसी मेन है, प्राइसेस मेन है। सब समझते होंगे आप। एफिशिएंसी का मतलब समझ लो, एफिशिएंसी का मतलब होता है वेस्टेज नहीं करनी, ठीक है। यहाँ पर यार डिमांड और सप्लाई दोनों की हेल्प चाहिए होती है और उससे प्राइस डिसाइड होता है, तब प्रॉब्लम सोल्व। ये डिमांड ये सप्लाई जहां पर दोनों कट करते हैं वहां पर इधर प्राइस डिसाइड होता है, ये मेन चीज है। तो प्राइस इज मेन चीज, तो डी के साथ जाएंगे। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन का आंसर हमारा डी हो जाएगा। D is okay report, good answer, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ पे आते हैं, यहीं कहीं लिखा है which of the following is considered as the disadvantage of allocating resources using the market system. Disadvantage पूछा है रिसोर्स एलोकेट करने का मार्केट सिस्टम में। मार्केट सिस्टम मतलब कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की बात हो रही है। यहां पर रिसोर्स को एलोकेट करने का डिसएडवांटेज क्या है? चार ऑप्शन लिखे हैं हमारे पास, उल्टे से शुरू कर रहा हूं इस वाले में भाई, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, उल्टे शुरू कर रहा हूं। Profit will tend to be low, यानी कंपनीज का प्रॉफिट कम हो जाएगा, ऐसा तो कुछ चक्कर नहीं है। मतलब रिसोर्स एलोकेट करने का तरीका है कि डिमांड और सप्लाई की हेल्प से प्रॉब्लम को सॉल्व करना। तो डिमांड और सप्लाई की हेल्प से जब प्रॉब्लम सॉल्व होगी तो कंपनी का प्रॉफिट का क्या लेना देना भाई यहाँ पर अभी, ऐसा कुछ नहीं है। तो man of initiative and enterprise are not awarded, यानी जिन लोगों ने इनिशिएटिव लिया हुआ है और कंपनीज, इनको अवार्ड नहीं मिलेगा। अरे अवार्ड की भी बात नहीं हो रही, कभी-कभी तो बिना हाथ पैर के ऑप्शंस हो जाते हैं, मतलब बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए ऐसी ऐसी लैंग्वेज दे देता है जो किसी ने पढ़ी नहीं है कभी भी। ठीक है जी, आगे people do not get goods of their choice, ऐसा ऑप्शन टकराना चाहिए, मतलब हाँ चॉइस की बात हो रही है तो Economics की बात भी हो रही है, यानी लोगों को अपनी मर्जी की गुड्स नहीं मिलेगी, मतलब जो उनको चॉइस चाहिए वो नहीं मिलेगी, ऐसा हो सकता है। डिसएडवांटेज है ये लगता है यार। एडवांटेज तो यही है कि जब प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा तो डिमांड जितनी है उतनी सप्लाई होगी, है ना। तो ये ऑप्शन भी गलत नजर आ रहा है। तो यहां लिखा है income will tend to be unevenly distributed, यानी इसकी वजह से ऐसा हो सकता है इनकम अनइवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, टेंड टू बी एक्सपेक्टेशन रह सकती है, बिल्कुल हाँ ऐसा हो सकता है कि अमीरों के पास ज्यादा इनकम हो जाए, गरीबों के पास कम हो जाए, क्योंकि मार्केट इकोनॉमी है, डिमांड और सप्लाई के बेसिस पे प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है, तो सप्लायर्स को बेनिफिट हो सकता है, यानी रिच को बेनिफिट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो इनकम की इनइक्वालिटी यहाँ पर हो सकती है, ए के साथ जाएंगे, ए ऑप्शन ठीक है दोस्तों। पच्चीसवें क्वेश्चन पे आ रहे हैं, लिखा है which of the following statement does not apply to a market economy. Market economy मतलब कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के अंदर ये चारों में से कौन सी स्टेटमेंट अप्लाई नहीं होती, मतलब चारों में से कौन सा ऑप्शन मार्केट यानी फ्री मार्केट यानी लेजेस फेयर है यानी पहली वाली कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के लिए नहीं बना। चार ऑप्शन पढ़ने पड़ेंगे फिर आंसर दे सकते हैं इसका। तो पहले पे लिखा है firms decide whom to hire and what to produce. Firm decide करती है कि क्या प्रोडक्शन करना है और किसको हायर करना है। हाँ मार्केट, फर्म का मतलब मार्केट ही डिसाइड करती है, तो इसमें तो ऐसा होता ही है, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के अंदर मार्केट ही सारे डिसीजन लेती है, गवर्नमेंट नहीं लेती। दूसरा, firms aim at maximising profit, firm का मेन मोटिव होता है प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है। हाँ सोशल वेलफेयर नहीं होता, वो तो सोशलिस्टिक इकोनॉमी होता है। दोनों बातें ठीक है। थर्ड पे household decide which firm to work, household decide which firm to work for and what to buy with their income. Household यानी हम लोग, फैमिली डिसाइड करती है, नॉर्मल लोग डिसाइड करते हैं कि किस फर्म के पास नौकरी करनी है और किस फर्म से सामान खरीदना है, हम ही डिसाइड करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। हाउस होल्ड मतलब बायर डिसाइड कर रहा है यार, अपने डिसीजन खुद ले रहा है, ठीक है। और डी पे लिखा है government policy are the primary forces that guide the decision of firm and household, यानी गवर्नमेंट डिसाइड, गवर्नमेंट पॉलिसी थोड़ी बताती है यहाँ पर, मार्केट इंडिपेंडेंट है, यहाँ पर अपने डिसीजन खुद ले लेगी, गवर्नमेंट की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती इस वाली मार्केट इकोनॉमी के अंदर, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के अंदर गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, नहीं होती, नहीं होती, इसलिए ऑप्शन डी मार्केट इकोनॉमी के लिए नहीं बना। तो ऑप्शन डी ठीक कर दो ना राजा, क्यों राजा, ये ठीक कर दिया है जी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 आपके लिए दोस्तों लिखा है इन अ मिक्स्ड इकोनॉमी, यानी इंडिया की बात हो रही है, ऐसी बात कर लो जहां पर गवर्नमेंट और मार्केट दोनों मिलकर काम करते हैं, चलते हैं, ठीक है ना। तो लिखा है All economic decisions are taken by the central authority, सारे के सारे डिसीजन सेंट्रल अथॉरिटी के द्वारा लिए जाते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी में। इंडिया में ऐसा होता है, सरकार सारे डिसीजन लेती है, इसका मतलब सरकार है, नहीं, चाइना में ऐसा होता है। तो ये बिल्कुल गलत है, मिक्स्ड इकोनॉमी के बारे में ये लाइन बिल्कुल गलत है, इंडिया के बारे में ये लाइन बिल्कुल गलत है। ऑप्शन बी पे आते हैं फिर, लिखा है all economic decision are taken by the private entrepreneurs, यानी प्राइवेट एंटरप्रेन्योर मतलब टाटा, रिलायंस, बिरला, ये सब सारे डिसीजन लेते हैं इंडिया के अंदर। नहीं, बिल्कुल गलत है ये लाइन भी, ठीक है। फिर economic decision are partly taken by the state, state का मतलब यहां पर सरकार है, स्टेट का मतलब राज्य नहीं है, सरकार है, ऐसे वर्ड्स में ऐसे ही होता है। यानी आधे डिसीजन पार्टली सरकार लेती है and partly by the private entrepreneurs, कुछ डिसीजन सरकार लेती है, कुछ डिसीजन प्राइवेट सेक्टर के लोग लेते हैं। ऐसा इंडिया में होता है, ऐसा ही होता है इंडिया में। मतलब ऐसा नहीं है कि दोनों मिलके बैठते हैं और डिसाइड करते हैं, सर मोदी जी बोलते हैं अच्छा अंबानी भाई क्या करना है, और अंबानी जी बोलते हैं अच्छा मोदी जी क्या करना है, ऐसा नहीं होता। सरकार अपने डिसीजन खुद ले रही होती है, प्राइवेट सेक्टर को छूट है कि अपने डिसीजन खुद ले ले लिमिटेड दायरे के अंदर, तो दोनों ही ले रहे होते हैं। तो ये ऑप्शन उसके लिए सूट बैठ रहा है बिल्कुल सही। और डी पे लिखा था नन ऑफ द अबव, नहीं डी तो गलत हो गया, तो सी के साथ जाएंगे दोस्तों, सी सही आंसर है यहां पर। अगला बनेगा ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन, तो बोला है the central problem in economics is that of, मतलब सेंट्रल प्रॉब्लम की बात हो रही है, चॉइस की प्रॉब्लम की बात हो रही है, what to produce, how to produce, for whom to produce, और फ्यूचर के प्रोविजन की बात हो रही है। चार सेंट्रल प्रॉब्लम है यहां पर, ध्यान रखना। तो क्या बात हो रही है, सेंट्रल प्रॉब्लम से रिलेटेड बात हो रही है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। तो पढ़ेंगे comparing the success of command versus market economy. Command economy, अच्छा मैं बताना भूल गया था, कमांड इकोनॉमी सोशलिस्टिक इकोनॉमी का ही दूसरा नाम है, ध्यान रखना। तो इन दोनों की सक्सेस को कंपेयर करना सेंट्रल प्रॉब्लम है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। गारंटियरिंग, गारंटियरिंग वर्ड है वैसे, गारंटिंग बोल सकते हो, गारंटी प्रोवाइड करने को गारंटियरिंग बोलते हैं, ठीक है। Guaranteeing that production occurs in the most efficient manner, ये गारंटी देना कि प्रोडक्शन बिल्कुल एफिशिएंट मैनर में होगा, यानी प्रोडक्शन के अंदर कोई वेस्टेज नहीं की जाएगी, ये बात सेंट्रल प्रॉब्लम है। सेंट्रल प्रॉब्लम में तो चॉइस की बात हो रही होती है ना। फिर थर्ड पे लिखा है guaranteeing a minimum level of income for every citizen, हर एक बंदे को कम से कम कितने पैसे मिलेंगे इस बात की गारंटी, ये भी नहीं पढ़ा। तो क्या है, ऑप्शन डी ठीक होगा जब शुरू के तीन गलत हो गए तो, लेकिन डी को पढ़ लेते एक बार, वेरीफाई करना जरूरी है भाई, ठीक है। लिखा है allocating scarce resources in such a manner that society's unlimited needs और wants are satisfied in the best possible manner. अरे यार ये सारे वर्ड जब मिक्स हो जाते हैं ना तो पता ही लग जाता है कि यहाँ अनलिमिटेड वांट्स की बात हो रही है, लिमिटेड रिसोर्स की बात हो रही है, तो स्केर्सिटी की बात हो रही है, मतलब इकोनॉमिक प्रॉब्लम की बात हो रही है, मतलब सेंट्रल प्रॉब्लम की बात हो रही है। तो सेंट्रल प्रॉब्लम से रिलेटेड चौथी लाइन है, चौथा ऑप्शन है डी का, डी को ठीक करेंगे और डी के साथ ही जाएंगे भाई, यही हमारा ठीक ऑप्शन है यहाँ पर, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन पे आ जाएंगे, ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन है और बोल रहा है capital intensive technique would get chosen in a, intensive का मतलब फिर बता दूं आपको होता है ज्यादा, ऐसी टेक्निक जिसमें कैपिटल की जरूरत ज्यादा हो, लेबर की जरूरत कम हो, ऐसी टेक्निक जिसमें मशीनरी की जरूरत ज्यादा हो, लेबर की जरूरत कम हो, वो कहां चूज होगी इन चारों ऑप्शन में। चार ऑप्शन में बताना कि कहां चूज होगी। और तो ऑप्शन नंबर वन बोल रहा है labour surplus economy where the relative price of capital is lower, ऐसी इकोनॉमी जहां पर लेबर सरप्लस है, मतलब लोग बहुत सारे हैं काम करने के लिए रेडी हैं और relative price of capital is lower, ये मान लो कि हाँ लेबर ही बहुत सारे काम करने के लिए उसकी बात हो रही है। फिर दूसरा capital surplus economy where the relative price of capital is lower, यानी ऐसी इकोनॉमी जहां पर कैपिटल बहुत सस्ती है, कम रेट पर पैसे मिल जाते हैं, कम इंटरेस्ट पे पैसे मिल जाते हैं, मशीन बहुत सस्ती है, ट्रैक्टर बहुत सस्ते हैं, ठीक है ना, उस इकोनॉमी की बात हो रही है, यानी कैपिटल का प्राइस बहुत सस्ता है, ठीक है। या डेवलप्ड इकोनॉमी की बात हो रही है जहां पर टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है, या डेवलपिंग इकोनॉमी की बात हो रही है जहां पर टेक्नोलॉजी थोड़ी खराब है अभी, इंडिया जैसी बढ़िया हो जाएगी अभी। तो किसके अंदर कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक का इस्तेमाल किया जाना चाहिए? भाई कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक के इस्तेमाल वहां ज़्यादा किया जाना चाहिए जहां पर कैपिटल बहुत सारी अवेलेबल है। जहां बहुत सारी अवेलेबल होगी तो सस्ती ही होगी। तो यार ये बी है, बी में कैपिटल सरप्लस इकोनॉमी है, तो यहां पर इसको इस्तेमाल करेंगे। तो ट्वेंटी एट्थ का आंसर हमारा बी हो जाएगा। वैसे इंडिया के बारे में बात बताऊं तो India labour intensive technology use करने के लिए माहिर है, क्योंकि यहाँ पर इंडिया में लेबर बहुत सारी है तो लेबर सस्ती है, तो उस बारे में बात होती है, ठीक है जी। तो अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, सात क्वेश्चन और रह गए, मैंने बोला थर्टी फाइव क्वेश्चन कराऊंगा, बस सात क्वेश्चन और। लिखा है which of the following is not one of the four central problems that the study of economics is suppose to answer. ICAI के स्टडी मटेरियल के हिसाब से चार तरीके के सेंट्रल प्रॉब्लम है। वैसे अलग अलग बताऊं तो काफ़ी सारे राइटर्स बोलते हैं कि पांच सेंट्रल प्रॉब्लम है, इलेवन ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स में तीन सेंट्रल प्रॉब्लम दी हुई है, किसी बुक के अपेंडिक्स में पांच बनाई हुई है, लेकिन आपको चार बताया है तो नंबर लेने के लिए यार चार की बात करेंगे। चार प्रॉब्लम है तो पूछा है कि यहाँ पर चारों प्रॉब्लम में से कौन सी प्रॉब्लम नहीं है। चार ऑप्शन है ना, एक को छुपाया हुआ है, ठीक है, किसी ना किसी को तो छुपाया हुआ है, एक को या दो को, मतलब ये बताना है कि कौन सी प्रॉब्लम नहीं है। तो ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन चल रहा है। पहला, who produces what, who produces, कौन क्या प्रोडक्शन करेगा। दूसरा, व्हेन आर गुड्स प्रोड्यूस, या हु कंज्यूम व्हाट, या हाउ आर गुड्स प्रोड्यूस। ये तो second how to produce problem हो गई। आप हु कौन क्या प्रोड्यूस करेगा, ये व्हाट टू प्रोड्यूस में ही डिसाइड हो जाता, हु प्रोड्यूसेस व्हाट, ये हो जाएगा आपका व्हाट टू प्रोड्यूस में भी हो सकता है और ये प्रॉब्लम हाउ टू प्रोड्यूस में भी हो सकती है कि किस चीज़ कैसे प्रोडक्शन करना है, तो हाउ टू प्रोड्यूस में जा रही है। हु कंज्यूम्स व्हाट, ये भी इकोनॉमिक डिसीजन लेने से रिलेटेड प्रॉब्लम ही है, उसके तीनों के अंदर की हिस्सा है ये भी। लेकिन कब प्रोडक्शन करना है ये कोई सेंट्रल प्रॉब्लम नहीं है, तो बी के साथ जाएंगे, बी हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। कब नहीं है, व्हाट तो ठीक है, हु तो ठीक है, हाउ तो ठीक है, व्हेन नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं दोस्तों। Thirty, large production of dash goods would lead to higher production in future. अगर डैश वाली गुड्स का प्रोडक्शन ज्यादा कर दिया तो भविष्य में प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा। किसकी बात कर रहे हैं यहां पर बताना है, कंज्यूमर गुड्स की, कैपिटल गुड्स की, एग्रीकल्चर गुड्स की या पब्लिक गुड्स की। ये गुड्स बताया तो पब्लिक गुड्स वो गुड्स होती हैं जो कलेक्टिवली हम सब लोग कंज्यूम करते हैं, ये सिर्फ सरकार प्रोवाइड करती है, यानी सड़क जैसे हो गई, ब्रिज हो गया, फ्लाईओवर हो गया, गवर्नमेंट जो भी प्रोवाइड करती है, पार्क वगैरह, ये सबके लिए है, सब बराबर इस्तेमाल कर सकते हैं, पब्लिक गुड्स होती है वो। एग्रीकल्चरल गुड्स मतलब फार्मर के लिए बात हो गई, कैपिटल गुड्स का मतलब मशीन की बात हो गई है बेसिकली, कंज्यूमर गुड्स का मतलब बात हो रही है चीनी, चावल, फूड ग्रेन्स वगैरह की। तो अगर हम कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन ज्यादा कर दें तो भविष्य में और चीजों का प्रोडक्शन ज्यादा हो ही जाएगा, यानी मशीनरी का प्रोडक्शन ज्यादा करते हैं। तो इसलिए कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री हर देश के लिए सबसे ज्यादा होती है। जब अंग्रेजों ने हमारे देश को अपना गुलाम बनाया हुआ था तो अपने देश के अंदर कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री को ही डेवलप किया उन्होंने। इंग्लैंड के अंदर बहुत सारी कैपिटल यानी मशीन बनाने की इंडस्ट्रीज डेवलप हुई थी। यहाँ पर बी का सही आंसर है भाई, इस बात को ध्यान रखना, बी ही सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन थर्टी फर्स्ट लिखा हुआ है, the economic system in which all the means of production are owned and controlled by private individuals. ऐसी इकोनॉमी जिसके अंदर सारे के सारे मींस ऑफ प्रोडक्शन ऑन और कंट्रोल हो रहे हैं प्राइवेट इंडिविजुअल्स के द्वारा। फॉर प्रोडक्शन था यहां पर, फॉर प्रोडक्शन बोल सकते हो यहां पर, ठीक है ना, लाइन को अगर पूरा करना हो, प्रोडक्शन के लिए सारे के सारे वो मींस प्राइवेट सेक्टर के पास ही है, तो उस इकोनॉमी को क्या बोलेंगे हम? तो सोशलिज्म बोलेंगे, कैपिटलिज्म बोलेंगे, मिक्स्ड इकोनॉमी बोलेंगे, कम्युनिज्म बोलेंगे। तो यहाँ पर कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी से रिलेटेड बात हो रही है, तो बी हमारा आंसर रहेगा। प्राइवेट सेक्टर जहां पर रिसोर्स ओन कर रहा है वो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, जहां पर गवर्नमेंट रिसोर्स ओन करती है वो सोशलिस्टिक इकोनॉमी यानी सोशलिज्म हो जाएगा, जहां पर दोनों मिलकर काम कर रहे हैं वहां पर मिक्स्ड इकोनॉमी की बात हो जाएगी। ठीक है जी, अगला question thirty two, macro economics is the study of dash. Macro से रिलेटेड कुछ बात करनी है तो चार ऑप्शन आपके पास, चारों पढ़ने पड़ेंगे, चारों में से किस चीज की स्टडी है मैक्रो इकोनॉमिक्स वो बताना है। तो लिखा है all aspects of scarcity micro में पढ़ाए जाते हैं, ऑप्शन गलत हो गया। National income, national economy and the global economy as a whole, ये मैक्रो का है, बिल्कुल ठीक है। बिग बिजनेस, बिजनेस छोटा हो या बड़ा हो, एक ही बिजनेस एक यूनिट के बारे में बात करें तो बिग बिजनेसेस बोल दिया या बिग इंडस्ट्री बोल दिया, माइक्रो इकोनॉमिक्स है।
The decision of individual business and people, individual unit की बात हो रही है, माइक्रो है, तो नेशनल इकोनॉमी की बात बी में हुई है, तो बी मैक्रो इकोनॉमिक्स है, यानी बी ऑप्शन यहां भर देंगे। ठीक है जी। 33 question number, freedom of choice is an advantage of, of freedom of choice किस चीज का एडवांटेज है? ठीक है, चॉइस, uh, की आज़ादी किस चीज का एडवांटेज है? तो सोशलिज्म, कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म और नन ऑफ द अबव, ये बताना है। अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं कहां पर, जहां पर सरकार का कंट्रोल ना हो। सरकार का कंट्रोल कहां नहीं होता? कैपिटलिज्म में, यानी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी में, फ्री मार्केट इकोनॉमी में। तो बी के साथ जाएंगे दोस्तों, बी ठीक है यहाँ पर, ठीक है ना। 34 क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है, exploitation and inequality are minimal, यानी बर्बादी होती है, मतलब खराब करना किसी को एक्सप्लॉइटेशन होता है, और साथ में लिखा है इनइक्वालिटी, मतलब अमीर और गरीब के इनकम के डिस्ट्रीब्यूशन में जो इनइक्वालिटी है वो कहां पर कम से कम है। चार ऑप्शन है, कहां पर ये चीज कम से कम है ये बताना है हमें। सोशलिज्म में, कैपिटलिज्म में, मिक्स्ड इकोनॉमी में या नन ऑफ द अबव में। मिक्स्ड इकोनॉमी इंडिया की बात करें तो अच्छी खासी इनइक्वालिटी है, ठीक है, रिसोर्स भी थोड़े से वेस्ट हो जाते हैं अगर किसी को नहीं आते इस्तेमाल करने तो नहीं। फिर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की बात करें तो यहाँ पर मार्केट को बहुत सारे डिसीजन लेने होते हैं, तो यहाँ पर भी इनकम की इनइक्वालिटी होती है, अमीर बंदा बहुत अमीर होता रहता है, अमेरिका जापान की अगर बात भी कर लो तो। लेकिन जब बात करेंगे सोशलिस्टिक इकोनॉमी की, यहाँ सरकार ख्याल रखती है कि लोगों के अंदर इनइक्वालिटी का लेवल ज़्यादा होना नहीं चाहिए, तो इनइक्वालिटी का लेवल कम सोशलिस्टिक इकोनॉमी में होता है। इसलिए आप देखोगे कि चाइना और रशिया या फिर कोई भी सोशलिस्टिक इकोनॉमी है, उन सभी इकोनॉमी में कोई वर्ल्ड का सबसे रिच आदमी नहीं होगा, क्योंकि वो इस चीज़ में विश्वास नहीं करते। वो विश्वास करते हैं हाँ लग, सब लगभग सबका इनकम लेवल बराबर के आसपास होना चाहिए। ठीक है जी, last question of the day, मतलब ऑफ द क्लास, जो मैं शुरू में बता चुका था कि क्या चीज़ है ये, यही मैं डिस्कस कर रहा था। एडमिनिस्टर्ड प्राइस क्या होता है? एडमिनिस्टर्ड प्राइस वो प्राइस होता है जो सरकार ने डिसाइड किया हो, ठीक है। मार्केट प्राइस वो डिसाइड होता है जो मार्केट ने डिसाइड किया हो with the help of market forces of demand and supply. तो जो सरकार ने प्राइस डिसाइड किया, सीधा ऑप्शन पे अटैक कर रहे हैं, तो ऑप्शन कहां लिखा है इसका, ये लिखा थर्ड नंबर पे, price determined by external authority which is usually the government. यानी तुम बना रहे हो सामान, डिसाइड कोई बाहर का कर रहा है, तुम हो मार्केट, बाहर है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि तुम्हारे सामान का प्राइस क्या होना है, तो उस प्राइस को बोलेंगे एडमिनिस्टर्ड प्राइस। इसकी अगर बात करें तो कोविड टाइम में, कोरोना के टाइम में गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था बाद में कि मास्क का प्राइस क्या होना चाहिए, सैनिटाइजर का प्राइस क्या होना चाहिए, तो वो गवर्नमेंट कंट्रोल्ड प्राइस है, जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में प्राइस होते हैं वो एडमिनिस्टर्ड प्राइस होते हैं। तो सी ऑप्शन ठीक है भाई, सी के साथ इसमें जाएंगे। इसके अलावा ऑप्शन लिखे क्या क्या थे ये भी देख लो। Price determined by the forces of demand and supply, ये मार्केट प्राइस होता है। Price determined by the sellers in the market, ये कोई प्राइस नहीं है, सेलर्स कौन सा प्राइस डिटरमाइन करने लग गए या अपनी मर्जी से डिसाइड करके रख देते हैं, वो फिर कोई प्राइस इकोनॉमिक प्राइस है, वैसे इसकी कोई खास सिग्निफिकेंस नहीं है। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में 35 क्वेश्चन कराए हैं आईसीआई के स्टडी मॉड्यूल से, और ये 35 क्वेश्चन मतलब इसलिए क्योंकि बेसिक चैप्टर था, इजी लेवल के क्वेश्चन थे, तैयारी यहां से कर लो, नौ से बारह नंबर की प्रिपरेशन है, बढ़िया जिस लेवल की कराई है उस लेवल की हो जाएगी। बाकी मैंने आपको बताया कि मैराथन सीरीज चलेगी, वहां पर अलग वैरायटी के क्वेश्चन आएंगे, जो हमने वादे किए हैं वो पूरे किए हैं। डीपीपी के सॉल्यूशन आप जाकर देख लो, आपको ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, एंड्रॉइड फोन के अंदर डाउनलोड होगी। अगर आप आईओएस आईफोन यूज कर रहे हो तो आपको pw.live लिखना पड़ेगा, तो सफारी का सॉफ्टवेयर होता है ना आपके पास, सफारी में हो जाएगा। तो बाकी आईफोन का चक्कर थोड़ा अलग है एंड्रॉइड से, वो चीज़ आप भी समझ सकते हो, उसके अंदर ऐप डाउनलोड नहीं हो पाएगी, कर सकते हो लेकिन फिर भी मेहनत करना चाहो तो। तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।